गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? बहुत मजे कर रहे हैं आप, लाइफ को काफ़ी एंजॉय कर रहे होंगे। और चलिए करते हैं एक चैप्टर, इसका नाम है employee cost and direct expenses. Employee cost and direct expenses. Concept लिखेंगे कॉन्सेप्ट रजिस्टर के अंदर, और क्वेश्चंस के आंसर करेंगे प्रैक्टिकल रजिस्टर के अंदर, या कह लीजिए प्रैक्टिस रजिस्टर के अंदर। चलिए तो लिखो कॉन्सेप्ट रजिस्टर के अंदर चैप्टर का नाम employee cost and direct expenses. इस चैप्टर में दो टॉपिक हैं, एक है आपका एम्प्लॉय कॉस्ट और दूसरा आपका डायरेक्ट एक्सपेंसेस। चलिए शुरुआत करते हैं। लिखिए पहला कॉन्सेप्ट। सबसे पहले है आपका बेसिक कॉन्सेप्ट, बेसिक नॉलेज, इसे कह सकते हैं आप बेसिक नॉलेज। इस चैप्टर में आखिर हमें पढ़ना क्या है, पढ़ना क्यों है, इन दोनों के, इन दोनों बातों के बारे में पहले बात करते हैं। देखो ये तो बात कंफर्म है कि क्योंकि भाई हमें सीए बनना है तो हमें एग्जाम पास करना है, और अगर एग्जाम पास करना है तो चैप्टर पढ़ना ही पड़ेगा हमको, हमें सारे चैप्टर पढ़ने ही पड़ेंगे। क्यों? एग्जाम पास करना है, पहला रीजन तो यह है। और दूसरा रीजन यह है कि एग्जाम पास तो करेंगे ही करेंगे, बट दूसरा रीजन यह है कि नॉलेज। आखिर ऐसा क्यों है कि हमें हमारा इंस्टीट्यूट ये चैप्टर पढ़ने के लिए बोल रहा है, ऐसा क्या रीजन है? तो आइए आपको मैं एक पहले बेसिक आइडिया देता हूं, फिर लिखेंगे उसके बाद। एक कंपनी है, मान लीजिए वो प्रोडक्ट बना के बेचती है, मान लीजिए वो बना के बेचती है कैलकुलेटर। क्या बना के बेचती है? कैलकुलेटर। अच्छा, कैलकुलेटर बना के बेचती है तो वो क्या कमाना चाहती है? प्रॉफिट। अच्छा, प्रॉफिट बराबर क्या होता है जी? प्रॉफिट बराबर होता है selling price per unit minus cost per unit. यही तो होता है प्रॉफिट। अगर कोई व्यक्ति धंधा कर रहा है, बिजनेस कर रहा है और उसको बहुत ज्यादा अमीर बनना है तो उसे क्या चाहिए? ज्यादा प्रॉफिट। तो भाई ज्यादा प्रॉफिट कमाने के सिर्फ दो ही तरीके हैं। एक तो क्या है, सेलिंग प्राइस को इंक्रीज कर दो, जितना पॉसिबल हो सके उतना इंक्रीज कर दो, और दूसरा क्या है, कॉस्ट को कम कर लो।
भाई दो में से कोई एक तरीका आप डालकर प्रॉफिट को इंक्रीज कर सकते हैं, बट सेलिंग प्राइस को इंक्रीज करने की एक लिमिटेशन है, और वो लिमिटेशन क्या है? मार्केट में परफेक्ट कंपटीशन का होना। भाई कोई भी कंपनी अगर कैलकुलेटर या पेन बनाकर बेच रही है, कोई भी कंपनी अगर ये कैलकुलेटर बेच रही है बनाकर, तो डेफिनेटली मार्केट के अंदर ऐसे सिमिलर कैलकुलेटर बनाकर और भी कंपनियां बेच रही होंगी। तो उनका जो सेलिंग प्राइस है, अगर आपने अपना सेलिंग प्राइस उनसे ज्यादा रख दिया तो कस्टमर आपसे नहीं उनसे खरीदेगा। तो हुआ क्या, अगर सेलिंग प्राइस इतना ज्यादा रख दिया कि जो मार्केट सेलिंग प्राइस से ज्यादा है, तो भाई साहब प्रॉफिट बढ़ने की बजाय प्रॉफिट घट जाएगा। भाई जब माल बिकेगा ही नहीं तो प्रॉफिट कहां से आएगा? तो कुल मिलाकर सेलिंग प्राइस पर यूनिट को इंक्रीज करने में कहीं ना कहीं एक लिमिटेशन आती है मार्केट सेलिंग प्राइस की। अगर मार्केट सेलिंग प्राइस से आपने प्राइस ज्यादा रख दिया तो कस्टमर आपसे खरीदने की बजाय आपके कॉम्पिटिटर से खरीदेगा और आपका प्रॉफिट बढ़ने की बजाय उल्टा घट जाएगा। तो यह तरीका कारगर है, बट इसमें एक लिमिटेशन है। अगला तरीका है कॉस्ट पर यूनिट को कम करना। भाई कॉस्ट पर यूनिट, एक कैलकुलेटर को बनाने के अंदर बहुत तरीके के खर्चे होते हैं, उन खर्चों को कम करो, बट यहां पर भी लिमिटेशन है। आप कितना कम कर सकते हो? बिल्कुल जीरो तो कर ही नहीं सकते, बट जितना पॉसिबल हो मैक्सिमम उतना कम करो, क्योंकि जितना मैक्सिमम आपने खर्चे को कम किया आपका प्रॉफिट बढ़ जाएगा। एग्जाम्पल लो, मान लो कैलकुलेटर बिकता है मान लो पांच सौ रुपए का, यह मार्केट प्रिवेलिंग सेलिंग प्राइस, इससे ऊपर सेलिंग प्राइस इस कैलकुलेटर का रखना रिस्की हो सकता है। कोई कंपनी की कॉस्ट है मान लो तीन सौ रुपए, कंपनी कितना कमाती है पर कैलकुलेटर? दो सौ रुपए। अब उस कंपनी ने जान लगाकर इस तीन सौ को दो सौ कर लिया, तो अब क्या होगा? पांच सौ का सेलिंग प्राइस है, दो सौ की कॉस्ट है, तो कितना हो गया प्रॉफिट? तीन सौ हो गया प्रॉफिट। तो देखा आपने, प्रॉफिट बढ़ गया। एरो से कहीं आप गलत ना समझ जाना कि डाउन हो रहा है, प्रॉफिट प्लस हो गया, इंक्रीज हो गया। अच्छा कॉस्ट क्या हुई? डिक्रीज हो गई। तो कॉस्ट को डिक्रीज करना है। अच्छा कॉस्ट एक प्रोडक्ट को बनाने के अंदर, अब जरा ध्यान दीजिए मैं आगे बढ़ता हूं। एक प्रोडक्ट को बनाने के अंदर कई तरीके के खर्चे होते हैं। अच्छा अगर मैं आपसे पूछूं कैसे निकलता है कॉस्ट पर यूनिट, तो क्या बोलोगे आप? बहुत ही सिंपल फॉर्मूला है, total cost divide by total units. क्यों? बेसिक फॉर्मूला है, क्लास टेंथ का बच्चा भी जानता है, सिंपल सी बात है भाई। किसी कंपनी ने बनाए दस कैलकुलेटर, खर्चा आया तीन हजार रुपए, तो बनाओ बताओ पर कैलकुलेटर कितना खर्चा आया? तो तीन हजार बटा दस, तीन सौ रुपए। अच्छा कॉस्ट, इस कैलकुलेटर को बनाने में जो कॉस्ट इनकर होती है उसे हम अलग अलग कैटेगरी में तोड़ते हैं, जिसके अंदर दो कैटेगरी मेन है आपकी। एक होती है प्रोडक्ट स्पेसिफिक कॉस्ट और एक होती है कॉमन कॉस्ट।
क्या मतलब है इसका? तो ये जो वर्ड है प्रोडक्ट स्पेसिफिक कॉस्ट, ये मैंने दिया है अपने हिसाब से, और कॉमन कॉस्ट भी दिया है मैंने अपने हिसाब से। अब मैं आपको समझाता हूँ इसका मतलब क्या है। प्रोडक्ट स्पेसिफिक का मतलब है वो खर्चा, वो खर्चा जो प्रोडक्शन पे डिपेंडेंट है। ध्यान देना, प्रोडक्ट वर्ड से आया प्रोडक्शन, जो खर्चा प्रोडक्शन पे डिपेंडेंट है, यानी कि अगर प्रोडक्शन को मैं इंक्रीज कर दूंगा तो मेरी कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगी, अगर प्रोडक्शन को मैं डिक्रीज कर दूंगा तो मेरी कॉस्ट डिक्रीज हो जाएगी। इसे बोलते हैं प्रोडक्ट स्पेसिफिक। अभी एग्जांपल दूंगा मैं इसका आपको। तो एक होता है मेरा प्रोडक्ट स्पेसिफिक कॉस्ट, एक होती है मेरी कॉमन कॉस्ट जो प्रोडक्शन से होती है, नॉट रेलेवेंट, यानी इसको प्रोडक्शन से कोई लेना देना नहीं है, यानी प्रोडक्शन बढ़ भी जाए प्रोडक्शन घट भी जाए, इसे खास फर्क नहीं पड़ता। अब लो एग्जाम्पल, अब लो एग्जाम्पल, एक कंपनी कैलकुलेटर बना के बेचती है, एक कंपनी कैलकुलेटर बना के बेचती है, और मान लीजिए वही कंपनी, ये रही जी कंपनी, इस कंपनी में बन रहे हैं दो आइटम, ये कंपनी एक तो कैलकुलेटर बेचती है बनाकर और एक पेन बनाकर बेचती है, मान लो, यानी कंपनी एक प्रोडक्ट दो, ठीक है जी, calculator and pen, calculator and pen. इस कंपनी के गेट पर एक गार्ड बैठा होगा जिसे कंपनी महीने की सैलरी पे कर रही होगी, ध्यान देना महीने की सैलरी। अच्छा, कंपनी के अंदर कैलकुलेटर की प्रोडक्शन कभी ज्यादा हो जाए या कभी बहुत कम हो जाए, या पेन की प्रोडक्शन कभी ज्यादा हो जाए या पेन की प्रोडक्शन कभी बहुत कम हो जाए, क्या गार्ड को मिलने वाली सैलरी चेंज हो जाएगी? Answer is no. गार्ड को मिलने वाली सैलरी सेम रहेगी बिकॉज उसकी सैलरी टाइम पर बेस्ड है। एक महीने के पंद्रह हजार रुपए या एक महीने के बीस हजार रुपए या एक महीने के तीस हजार रुपए या एक महीने के पचास हजार रुपए, तो ये टाइम पर बेस्ड है। तो इसे मैं बोलता हूं प्यार से कॉमन कॉस्ट, यानी ये खर्चा कैलकुलेटर और पेन दोनों के लिए हो रहा है, ये कॉमन खर्चा है। इस खर्चे को हम कैलकुलेटर और पेन में डिवाइड करेंगे, इस खर्चे को हम कैलकुलेटर और पेन में डिवाइड करेंगे, ठीक है जी। तो ये है मेरा कॉमन खर्चा। ये एग्जांपल दिया मैंने आपको कॉमन एक्सपेंस का, कॉमन कॉस्ट। अब बात करते हैं प्रोडक्ट स्पेसिफिक। कंपनी बना के बेचती है कैलकुलेटर, कंपनी बना के बेचती है पेन। अब कंपनी पेन बना के बेचती है तो पेन बनाने के लिए क्या चाहिए? पेन की प्लास्टिक बॉडी, पेन की रिफिल, पेन की कैप, तीन आइटम चाहिए, पेन की प्लास्टिक बॉडी, पेन की रिफिल, पेन की कैप। तो अब होगा क्या, कंपनी अगर बनाती है एक पेन तो उसको चाहिए एक प्लास्टिक बॉडी, एक रिफिल, एक कैप। बनाए अगर दस तो दस प्लास्टिक बॉडी, दस रिफिल, दस कैप। अगर बनाए एक हजार पेन तो एक हजार प्लास्टिक बॉडी, ये जो कवर है, एक हजार रिफिल, एक हजार कैप। तो क्या समझे आप, जैसे जैसे प्रोडक्शन कर, बढ़ाता जा रहा हूं पेन का मैं, वैसे वैसे उस पर लगने वाली मटीरियल, मटीरियल, मेरे शब्दों पर ध्यान दो, मटीरियल कॉस्ट बढ़ जाती है। अच्छा, इसको बोलते हैं, शॉर्ट में लिखूं इसको, चलो पूरा लिख देता हूं, material cost, material cost. Example दिया है मैंने आपको ये, तो आपको एक आइडिया मिल गया कि कौन सी होती है कॉमन कॉस्ट और कौन सी होती है आपकी प्रोडक्ट स्पेसिफिक कॉस्ट। तो अब आइए यहां पर, तो मैंने बोला कॉस्ट दो कैटेगरी, एक है प्रोडक्ट स्पेसिफिक कॉस्ट और दूसरे को मैंने बोला कॉमन कॉस्ट, दूसरे को मैंने बोला कॉमन कॉस्ट। अब जरा ध्यान दें, प्रोडक्ट स्पेसिफिक कॉस्ट को टेक्निकल शब्दों में बोलते हैं डायरेक्ट कॉस्ट। टेक्निकली क्या बोलते हैं इसको? डायरेक्ट, जिसका डायरेक्ट रिलेशन है विद प्रोडक्शन। और कॉमन कॉस्ट को बोलते हैं इनडायरेक्ट। क्या बोलते हैं इसको? इनडायरेक्ट कॉस्ट, मतलब रिलेशन नहीं है डायरेक्टली। अच्छा, यहां पर जो खर्चा आता है डायरेक्ट कॉस्ट में, इसे तीन पार्ट में तोड़ते हैं। एक होता है आपका डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट, दूसरा होता है आपका डायरेक्ट लेबर कॉस्ट और तीसरा होता है आपका डायरेक्ट एक्सपेंसेस। टेंशन मत लेना, अभी समझाता हूं मैं आपको, ठीक है जी। इसके बारे में बात करूंगा अभी। इनडायरेक्ट कॉस्ट को टेक्निकली हम बोलते हैं ओवरहेड्स, यानी ओवरहेड कॉस्ट। इसे हम इनडायरेक्ट कॉस्ट भी कहते हैं और इसको हम प्यार से ओवरहेड कॉस्ट भी कहते हैं। जैसे घर पे क्या होता है, एक इंसान के दो नाम होते हैं ना, बाहर होता है प्रदीप, घर पे होता है पिंटू, बाहर होता है शैलेंद्र, घर पे होता है पप्पू। तो वैसे ही ना यहां पर भी हर आइटम के दो या दो से ज्यादा नाम होते हैं। आपको सारे नाम पता होने चाहिए, क्योंकि एग्जाम में ना जाने किस नाम से क्वेश्चन में लिखा हुआ है। तो चलिए अब बात करते हैं डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट की। डीएमसी लिख रहा हूं मैं शॉर्ट में इसको, इसको डीएलसी डायरेक्ट लेबर कॉस्ट और इसको डीई। जैसा कि मैंने अभी आपको एग्जांपल देके बताया था, पेन की प्लास्टिक बॉडी, रिफिल और पेन, ये क्या है प्रोडक्शन के लिए? रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल। देखो ये तो हम जानते ही है ना कि फिनिश गुड्स को बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, रॉ मटेरियल।
रॉ मटेरियल से बनता है फिनिश्ड गुड्स। भाई आपको अगर घर में आज समोसे खाने का मन कर जाए कि यार समोसे खिला दो आज तो, बाहर मान लो बारिश हो रही है, मस्त छम छम गिर रहा है पानी, आपका मन कर गया समोसे खाए जाए घर में बनाकर, तो भाई आपको समोसे चाहिए। समोसे क्या है? फिनिश्ड गुड्स, इसे आप खा जाओगे। समोसे बनाने के लिए क्या चाहिए आपको? आलू, मैदा, मसाला, समझ गए, तेल, कढ़ाई, गैस, सारे आइटम चाहिए आपको। उन सब आइटम्स को टेक्निकली बोलते हैं रॉ मटेरियल। इसका मतलब है मटेरियल मतलब एक ऐसी चीज जिसको मैं छू सकता हूं, मैं टच कर सकता हूं उसको, उसको हम क्या बोलते हैं? रॉ मटेरियल। समझ गए बात को? तो अगर एक पेन बनाने के अंदर मुझे एक रिफिल चाहिए, क्या रिफिल को मैं छू सकता हूं? क्या रिफिल के बिना पेन बन सकता है? Answer is no. It is material to make finish goods. यानी refill of the pen is raw material to assemble a complete pen. अब मजे की बात क्या है, अगर मैं एक लाख पेन बनाऊंगा तो मुझे एक लाख रिफिल चाहिए, यानी कॉस्ट बढ़ेगी। अगर एक रिफिल एक रुपए की आती है तो एक लाख पेन बनाने में एक लाख रुपए लगेंगे डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट के। इसे मैंने डायरेक्ट क्यों बोला? बिकॉज प्रोडक्शन बढ़ने पर बढ़ेगी, प्रोडक्शन घटने पर घटेगी, इसीलिए डायरेक्ट। आपने कोई फिल्में देखी ना, बोलते ना अरे तूने डायरेक्ट उसके मुंह पे तमाचा ही मार दिया। डायरेक्ट मतलब आमने सामने, और इनडायरेक्ट मतलब चुगली खोरी, किसी और से पिटवाना, समझ गए? तो डायरेक्ट मतलब सामने से दिया खींचकर। तो भाई साहब एक पेन बनाने में एक रिफिल लगेगी और एक रिफिल आती है एक रुपए की, तो एक लाख पेन बनाऊंगा तो खर्चा आएगा एक रुपए का। इसे क्या बोलते हैं? मटेरियल कॉस्ट। बट क्योंकि प्रोडक्शन के बढ़ने से मेरी मटेरियल कॉस्ट बढ़ जाएगी, इसीलिए इसको टेक्निकली बोलूंगा डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट। क्या बोलूंगा? डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट। तो आगे बात समझ में, डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट मतलब वो मटेरियल कॉस्ट जो प्रोडक्शन के बढ़ने से बढ़ जाएगी और घटने से घट जाएगी। अब आते हैं आइटम नंबर दो, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट। ये क्या होता है, ध्यान देना जरा। मैंने क्या करा, मैंने मार्केट से लोगों को नौकरी पे रखा। मैंने बोला देखो भाई मेरी पेन बनाने की कंपनी है, मैं पेन बनाता हूं, तो भाई एक पेन बनाओगे ना, एक पेन बनाओगे ना आप, तो मैं आपको दूंगा दो रुपए पर यूनिट। आपको लग रहा होगा सर प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर तो सैलरी मंथली होती है, आप तो कह रहे हो पर यूनिट। हाँ, प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर सैलरी आपकी मंथली होती है, इस बात को मैं भी मानता हूं क्योंकि होती है भाई। लेकिन costing के अंदर आपको सैलरी दो तरीके की मिलेगी, एक होगी प्रोडक्शन बेस्ड, एक होगी नॉन प्रोडक्शन बेस्ड। जैसे जो एग्जांपल मैंने लिया है वो है प्रोडक्शन बेस्ड। अगर मिस्टर राम या मिस्टर श्याम या कोई घनश्याम या कह लीजिए कोई मिस्टर पिंटू है, वो मेरी कंपनी में काम करते हैं, उनका काम है पेन की प्लास्टिक बॉडी में रिफिल को डालना, कैप लगाना और सेट करके पेन को तैयार कर देना, असेंबल कर देना, ऐसे बोलते हैं असेंबल कर देना। इसको आप मैन्युफैक्चरिंग भी कह सकते हैं, प्रोडक्शन भी कह सकते हैं। तो मैंने बोला पिंटू का, देख भाई पिंटू, तुम ऑफिस में कब आओ, ऑफिस में कब जाओ, मुझे कोई मतलब नहीं ना, मैं तुमसे पूछूंगा कि तुम कितने बजे आए थे, तुम जल्दी आए थे या लेट आए थे, मैं नहीं पूछूंगा। शाम को पेमेंट मिलेगी, लेकिन पेमेंट मिलेगी प्रोडक्शन के बेस पर। तो यहां पर क्या होता है, प्रोडक्शन मैनेजर को शांति रहती है, उसको टेंशन नहीं है वर्कर काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, मत कर काम, शाम में पेमेंट कम मिलेगी। प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होता है कि मंथली सैलरी होती है, मंथली वेजेस होती है, तो वर्कर करता है हरामखोरी। भाई शुरू शुरू में नौकरी मिलती तो क्या बोलेगा, अरे sir I will do my best, मैं बड़ा पैशनेट हूं sir, I can work under pressure, ऐसी ऐसी बातें बोलेगा वो एम्प्लॉयर को कि बस नौकरी मिल जाए। एक बार नौकरी मिल गई, पचास हजार महीना तय हो गया, अब करवा लो मुझसे काम। अब मेरे भाई ने सुनो आप, सर प्रोजेक्ट बहुत लंबा है, सर मेरे कान में दर्द है, सर मेरे सर में दर्द है, अच्छा सर आज मेरी तबीयत खराब है, मैं आ नहीं पाऊंगा, अच्छा समझ गए। तो होता क्या है कि मंथली वाली सैलरी के अंदर प्रोडक्शन मैनेजर को ध्यान देना पड़ता है, कोई वर्कर खाली तो नहीं बैठा हुआ, काम तो कर रहा है ना, नौकर काम तो कर रहे हैं ना। लेकिन जो प्रोडक्शन वाली कंपनियां होती हैं वो कोशिश करती है कि हम एम्प्लॉय को पेमेंट दें on the basis of production. एक रुपए एक यूनिट बनाएगा तो पेमेंट मिलेगी, दो बनाएगा दो की पेमेंट मिलेगी, तीन बनाएगा तीन की पेमेंट मिलेगी, यानी कि तेरी सैलरी डिपेंडेंट है ऑन प्रोडक्शन। इसे बोलते हैं प्रोडक्शन बेस्ड पेमेंट। तो भाई मैंने तय कर दिया, मैंने अपने वर्कर को बोल दिया कि भैया देख मंथली मंथली क्या तेल लगाने, एक पेन बनाएगा दो रुपए दूंगा, अब तू देख ले सौ बनाने हैं, दो सौ बनाने हैं, पांच सौ बनाने हैं, हजार बनाने हैं। अगर तूने शाम तक पांच सौ पेन असेंबल कर दिए, हजार रुपए हो गए आज के महीने में, तू छब्बीस दिन भी काम करेगा तो तेरे महीने की सैलरी छब्बीस हजार रुपए हो गई। अब तू देख ले भाई काम करना है कि नहीं करना है, ठीक है ना। तू पेन के असेंबलिंग कर, मुझसे पेमेंट ले, डेली बेसिस पे ले, चाहे तो मंथली ले, चाहे तो वीकली ले। तो इसे बोलते हैं डायरेक्ट लेबर कॉस्ट। यानी कि जब मैंने किसी इंसान के बच्चे को पेमेंट कर, ध्यान देना मेरे शब्दों पे, इंसान का बच्चा, ह्यूमन बीइंग, अगर मैं उसको प्रोडक्शन पे बेस्ड पेमेंट दे रहा हूं, उसको टेक्निकल शब्दों में कहते हैं डायरेक्ट लेबर कॉस्ट।
ठीक है जी, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट। अब मैंने कहा था यार इनडायरेक्ट भी होता है। इनडायरेक्ट मतलब मैंने पेमेंट तो अभी भी किसी इंसान के बच्चे को ही की है, बट वो प्रोडक्शन से लिंक नहीं है। एग्जाम्पल, गेट पर बैठे हुए गार्ड की सैलरी क्या प्रोडक्शन से लिंक्ड है? नहीं। क्या गार्ड को मैं ऐसा बोल सकता हूं कि तेरे को मिलेंगे दस रुपए पर यूनिट प्रोड्यूस्ड? क्यों? वो तो प्रोडक्शन कर ही नहीं रहा, वो तो गेट पे बैठा है भाई, कोई आ रहा है जा रहा है, उसकी एंट्री करवा रहा है, टाइम नोट कर रहा है, उसकी फोटो खींच रहा है, तो उसकी सैलरी है टाइम पर बेस्ड, नॉट प्रोडक्शन पर बेस्ड, नॉट यूनिट पर बेस्ड। तो उसको बोलते हैं इनडायरेक्ट लेबर कॉस्ट। उसे क्या बोलते हैं? इनडायरेक्ट लेबर कॉस्ट। अब जरा ध्यान देना, आपको समझ में आ गया डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट, यानी वो मटेरियल जिसको मैं टच कर सकता हूं मगर ये प्रोडक्शन बेस्ड है, प्रोडक्शन के बढ़ने पर बढ़ जाएगा, प्रोडक्शन के घटने पर घट जाएगा, इसको बोलते हैं डायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट। बट कुछ मटेरियल कंपनी में ऐसे भी होते हैं जो प्रोडक्शन से, जिनका प्रोडक्शन से लेना देना नहीं होता है। एग्जाम्पल के लिए मशीन में लगने वाला ग्रीस, भाई देखो मटेरियल है, आई कैन टच इट, मशीन में लगाऊंगा मशीन स्मूथली काम करेगी, इट इज माई इनडायरेक्ट, यानी कि है तो मटेरियल बट ज्यादा प्रोडक्शन करने के लिए ज्यादा ग्रीस लगानी पड़ेगी, ऐसा तो नहीं है। भाई आपने कभी अगर साइकिल चलाई हो, साइकिल में चेन के पास क्या लगाते हैं? ग्रीस लगाते हैं कई बार, ताकि वो चेन फंसे नहीं, अगर जंग खा गई है या बारिश में भीग गई है, है ना। आज चलानी साइकिल आपको चार किलोमीटर या पांच किलोमीटर, ग्रीस लगा दिया आपने, अब पांच क्या पचास चला लो आप, ये थोड़ी कि आज मुझे पचास किलोमीटर साइकिल चलानी है तो मुझे ग्रीस दुगना लगाना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। तो क्या समझे आप, मटेरियल कॉस्ट डायरेक्ट भी हो सकती है और इनडायरेक्ट भी हो सकती है। कहने का मेरा मतलब ये है कि ये लिखा था मैंने डायरेक्ट और ये लिखा था मैंने इनडायरेक्ट, तो इसका मतलब ये है कि इसके भी तीन हेड हैं। इसको बोलते हैं इनडायरेक्ट मटेरियल कॉस्ट, इसको बोलते हैं इनडायरेक्ट लेबर कॉस्ट, और तीसरा है इनडायरेक्ट एक्सपेंस। इसका एग्जांपल है मशीन में ऑयल लगाना, मशीन में ग्रीस लगाना, यानी मशीन ऑयलिंग एक्सपेंस। इसका एग्जांपल है salary of guard at factory gate.
ठीक है, जो भी आपको मैंने बताया अभी तक उसको लिखवा दिया। अभी रुक जाइए, हाँ अगर नोट करते चल रहे हैं तो नोट कर सकते हैं आप, वरना मेरी बातों को समझते हुए चलिए। अब आखिरी एक्सपेंस आता है डायरेक्ट में, डायरेक्ट एक्सपेंस। अब जरा आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, ओए छेती करो भाई, आ जाओ, आ जाओ। यहां क्या लिखा हुआ है? डायरेक्ट कॉस्ट, और यहां क्या लिखा हुआ है? डायरेक्ट एक्सपेंस। बहुत गहरी बात है। costing में कॉस्ट का मतलब अलग है, एक्सपेंस का मतलब अलग है। प्रैक्टिकल लाइफ में कॉस्ट और एक्सपेंस का एक ही मतलब है। आई बात समझ में? कॉस्ट बोलूंगा तो अलग मतलब है, एक्सपेंस बोलूंगा तो अलग मतलब है। कैसे? ध्यान देना जरा। मैंने क्या बोला? मैंने बोला direct cost is equal to direct material cost plus direct labour cost plus direct expense. ये तो बनाई मैंने हेडिंग कि direct, direct material cost, direct labour cost and direct expense. इन तीनों को मिला के क्या बनता है मेरा? डायरेक्ट कॉस्ट। तो ध्यान दो जरा, मुझे यहां से यह पता पड़ गया है कि भाई costing सब्जेक्ट के अंदर the word cost is a bigger term than the word expense. इसका मतलब यह है कि क्वेश्चन में आपको डायरेक्ट कॉस्ट दी है या डायरेक्ट एक्सपेंस दिया है, इसका बहुत इंपैक्ट है। यानी कि एग्जाम में और क्वेश्चन करते वक्त भी costing के हर एक वर्ड को बहुत ध्यान से पढ़ना है, जल्दबाजी में नहीं पढ़ना, क्वेश्चन में मिस्टेक हो जाएगी, आंसर गलत आ जाएगा, नंबर नहीं मिलेंगे। एक एग्जांपल लेता हूं मैं। मान लो मैंने आपको बोला calculate, uh, calculate total cost, calculate total cost. अब मैं कुछ चीजें दे रहा हूं आपको, जरा ध्यान देना। मैंने दिया आपको डायरेक्ट मटेरियल है मान लो एक हजार रुपए, डायरेक्ट लेबर है मान लो दो हजार रुपए, डायरेक्ट कॉस्ट है मान लो चार हजार रुपए। नहीं, इसे लो पहले एक्सपेंस लो, इसे पहले, इसमें लो पहले एक्सपेंस, ताकि मजा आएगा, फिर आपको समझ में आएगा इंपॉर्टेंस ऑफ ए वर्ड। फिर मैंने बोला ओवरहेड्स, यानी सारे खर्चे आ गए इसके अंदर, indirect material cost plus indirect labour cost. तो यह है मान लो, अ, पांच हजार मान लेते हैं इसको। अच्छा, ये एग्जाम्पल है, तो क्या बोलोगे आप? टोटल कॉस्ट मतलब क्या है? सबको ऐड कर दो। आप बोलोगे, ध्यान देना, टोटल कॉस्ट मतलब है direct cost plus indirect cost. जैसा कि लिखा था मैंने, दो हेड होते हैं। फिर डायरेक्ट कॉस्ट में आता है आपका DMC plus DLC plus DE plus indirect cost. Indirect cost कहूं, ओवरहेड कहूं, एक ही बात है। सबको ऐड कर दोगे आप, हजार दो हजार, चार हजार और पांच हजार। कितना आ गया ये? एक और दो तीन, तीन और चार सात, सात पांच बारह। ये आ गया जी मेरा आंसर। लेकिन ध्यान देना अभी, नोट करने का वक्त मैं दे दूंगा आपको, ध्यान देना अभी। मैंने फिर से लिखा एग्जाम्पल और मैंने बोला कैलकुलेट टोटल कॉस्ट। अब देखो मैंने क्या कह दिया, मैं बोलता नहीं हूं, आप लिखवाता हूं आपको। निकालो जी टोटल कॉस्ट। टोटल कॉस्ट बराबर direct loss cost plus indirect cost. निकालो। अगर आपके मन में आ रहा है ना एग्जांपल सेम है तो इसका मतलब है आपने इस शब्द पे ध्यान नहीं दिया। डायरेक्ट कॉस्ट लिखा हुआ है यहां पर, और डायरेक्ट कॉस्ट लिखा हुआ है तो इसका मतलब है इसमें direct material cost, direct labour cost and direct expense तीनों ऑलरेडी जुड़े हुए हैं। तो यहां पर क्या होगा, चार हजार प्लस पांच हजार, तो कितना आ गया ये, नौ हजार। लो जी कर लो बात, समझ में आया आपको इंपैक्ट ऑफ ए वर्ड। भाई साहब costing के अंदर अगर एक वर्ड भी ऊपर नीचे कर दूं पूरे क्वेश्चन में जो कि इंपॉर्टेंट वर्ड हो, तो आपका आंसर चेंज हो जाएगा, और अगर आंसर चेंज तो भैया नंबर चेंज, गलत आंसर निकाल दिया नंबर नहीं मिलेंगे। तो आई बात समझ में? तो direct cost and direct expense both are different. Cost is a bigger term than expense. अब आइए मैं आपको एग्जांपल देता हूं डायरेक्ट एक्सपेंस का। एग्जांपल लीजिए आप, डायरेक्ट एक्सपेंस एग्जांपल है रॉयल्टी। समझाता हूं कैसे। यहां बात कर रहा हूं मैं डायरेक्ट एक्सपेंस की, ऊपर जगह मेरी थोड़ी सी फील हो गई थी इसलिए मैं नीचे आ गया। मान लीजिए मेरे को पता चला कि फॉरेन कंट्री के अंदर कोई मिस्टर जॉन है, क्या नाम है उनका, मिस्टर जॉन। मिस्टर जॉन ने एक ऐसी टेक्निक डेवलप कर ली है जिसकी मदद से उन्होंने एक ऐसा पेन बना लिया है जिस पेन को अगर मैं आंसर शीट पर, रजिस्टर पर, किसी भी कागज पर रख दूं और अपने मुंह से कमांड दूं, यानी मुंह से बोलूं, तो वो अपने आप लिख देगा। हैं? हाँ, एग्जाम के अंदर वो पेन आप लेके गए, आपने रखी आंसर शीट, उसके ऊपर पेन को रख दिया और मुंह से बोल रहे हो और वो फटाफट सॉल्व कर रहा है, वो फटाफट लिख रहा है उस बात को। मान लो उन्होंने ऐसी टेक्निक डेवलप कर ली है किसी मिस्टर जॉन ने, अब क्या हुआ, जैसे मुझे पता पड़ा कि यार मिस्टर जॉन के पास एक ऐसा पेन है जो बोलने से लिखता है, मेरा दिमाग हिल गया। मैंने कहा यार अगर उस पेन को, उस टेक्निक को मैं इंडिया में लेके आ जाऊं और अपने इस पेन में डाल दूं, मेरी तो बात बन जाएगी भाई साहब, पूरे इंडिया के अंदर रातों रात मैं बनने वाला हूं करोड़पति। मैं मिस्टर जॉन के पास भागा भागा गया, मैंने कहा कि मिस्टर जॉन यार ये जो पेन है ना, जो टेक्निक आपके पास है, वो मेरे को दे दो यार आप। मिस्टर जॉन का मुझे फ्री में देगा? भाई मिस्टर जॉन है वो नहीं देगा, वो बोलेगा लमसम पेमेंट लाओ। उसने मुझसे मांगे 200 करोड़ रुपए। क्या लगता है आपको 200 करोड़ रुपए देने का रिस्क कोई भी कंपनी लेगी? लमसम पेमेंट। देखो पेन में दम है, टेक्निक में दम है, अगर फॉर्मूला हाथ लग गया तो भाई साहब पूरे हिंदुस्तान में इतने पेन बिकेंगे हमारे और इतनी अच्छे रेट पे बिकेंगे कि मजा आ जाएगा। लेकिन एज ए कंपनी मुझे लगा यार इस मिस्टर जॉन को 200 करोड़ रुपए देना रिस्की है, क्योंकि मैंने एक टाइम में 200 करोड़ दे दिए और मान लो एग्जाम हॉल के अंदर जो हमारी एग्जाम कमेटी होती है, जो हमारे इंस्टीट्यूट्स हैं, स्कूल्स हैं, उन्होंने बैन लगा दिया इस पेन के ऊपर, तो मेरे तो 200 करोड़ फंस गए ना भाई, मेरे तो 200 करोड़ फंस गए। पेन में दम है, कौन खरीदेगा मेरा पेन महंगे रेट पर? स्टूडेंट। एग्जाम हॉल में ले जाएगा, पेन को पेपर पे रख देगा, अपने आंसर शीट पे रख देगा, मुंह से बोलेगा, आंसर होता रहेगा। बट मान लो अगर बैन कर दिया गवर्नमेंट ने या स्कूल से ने बैन कर दिया पेन, तो मेरे तो 200 करोड़ गए, तो रिस्क है बहुत तगड़ा। तो मैंने क्या बोला मिस्टर जॉन को कि मिस्टर जॉन देख भाई, I will not pay you lump sum amount, मैं तुम्हें लमसम पे नहीं करूंगा, मैं तुम्हें यार पर पेन पे कर सकता हूं, पर पेन। तो मिस्टर जॉन ने बोला पर पेन? मैंने कहा हाँ पर पेन। मिस्टर जॉन बहरे हो क्या आप? मिस्टर बोला भाई बहरा नहीं हूं मैं, मैं पर पेन ले सकता हूं। तो मैंने बोला मिस्टर जॉन को बताओ पर पेन कितना लोगे आप? मिस्टर जॉन ने बहुत सोचा के बोला कि मैं पर पेन 1000 रुपए लूंगा। मैंने कहा डन। इसका मतलब क्या हो गया, जब मैं एक पेन बनाकर इंडिया में बेचूंगा, मैं 1000 रुपए पेमेंट करूंगा मिस्टर जॉन को। एक पेन बनाया 1000 रुपए, दो पेन बनाए 2000 रुपए, 10,000 पेन बनाए तो 10,000 गुना 1000, समझ गए? 1 लाख पेन बनाए तो 1 लाख गुना 1000, ये पेमेंट करूंगा मैं मिस्टर जॉन को। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, बताओ रॉयल्टी, इसको टेक्निकली क्या बोलते हैं हम? रॉयल्टी। बताओ क्या रॉयल्टी की पेमेंट मटेरियल पेमेंट है? क्या रॉयल्टी कोई मटेरियल है जिसको मैं टच कर सकता हूं? Answer is no. तो मेरे को यह बात तो समझ में आ गई, it is not direct material cost. अच्छा पहले मुझे ये बताओ, क्या ये रॉयल्टी डायरेक्ट कॉस्ट का पार्ट है या इनडायरेक्ट कॉस्ट का पार्ट है? तो भाई प्रोडक्शन के बढ़ने से बढ़ेगी, प्रोडक्शन के घटने से घटेगी, तो कंफर्म है कि रॉयल्टी के पहले डी वर्ड तो लगा हुआ है, डी मतलब डायरेक्ट वर्ड तो लगा हुआ है, तो ये कंफर्म हो गया कि इनडायरेक्ट तो नहीं है ये, समझ गए। अब डायरेक्ट में तीन कैटेगरी आती है, material, labour and other. Material, labour and other, other, other. तो क्या ये मटेरियल है? Answer is no. फिर बात करते हैं क्या ये लेबर की पेमेंट है? लेबर की भी नहीं है। क्यों भाई? मिस्टर जॉन मेरी फैक्ट्री में बैठ के प्रोडक्शन कर रहे हैं क्या? असेंबलिंग कर रहे हैं क्या? नहीं। तो ना तो लेबर है ना मटेरियल है, तो क्या ये अदर, और इस अदर को ही एक्सपेंस वर्ड दिया जाता है। तो ये क्या है मेरा डायरेक्ट एक्सपेंस। तो royalty is my direct expense. आ गई बात समझ में? अच्छा जी, तो ये सारी बातें आप समझ गए कि प्रोडक्ट में, प्रोडक्ट की कॉस्ट को हम दो पार्ट में तोड़ते हैं, direct cost, indirect cost. Direct cost तीन पार्ट में तोड़ते हैं, direct material cost, direct labour cost and direct expense. Indirect cost को भी हम तीन पार्ट में तोड़ते हैं, indirect material cost, indirect labour cost and indirect, indirect expense. अच्छा जी, अब बात करते हैं जहां से हमने बात शुरू की थी, और बात हमने शुरू की थी कॉस्ट को कम करने से। तो इस चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस चैप्टर का नाम है employee cost and direct expense. तो ध्यान देना, ये चैप्टर, अब आओ चैप्टर की बात करते हैं। ये चैप्टर दो खर्चों की बात करेगा, एक है आपका एम्प्लॉय कॉस्ट और एक है आपका डायरेक्ट एक्सपेंस। तो यानी कि ये बात कर रहा है डायरेक्ट लेबर कॉस्ट की और ये बात कर रहा है डायरेक्ट एक्सपेंस की। सिर्फ दो खर्चों के बारे में ये बात करेगा। इसको हम लेबर कॉस्ट भी कहते हैं, इसको हम लेबर कॉस्ट भी कहते हैं। तो समझ में आ गई बात? तो ये था इस चैप्टर का बेसिक। तो आइए पहले इतने पार्ट को आप नोट कर लीजिए, रुक जाइए। नोट करने से पहले एक बात तो बताना चाहता हूं मैं आपको, फिर नोट कर लेना। यहां पर हम क्या सीखेंगे? देखो यहां पर हम ना टेक्निक सीखेंगे कि कैसे हम लेबर को मोटिवेट करके कॉस्ट को कम करवाएं। कॉस्ट को कम करवाना इज माई टारगेट। अगर मैंने कॉस्ट कम करवा ली तो मेरा प्रॉफिट बढ़ जाएगा। एक एग्जांपल देता हूं मैं आपको, आप समझ जाएंगे। मान लीजिए मेरी फैक्ट्री में मिस्टर ए काम करता है, वो एक दिन के, ध्यान देना, वो एक दिन के हजार रुपए लेता है मुझसे, फिक्स है उसका पर डे, पर डे फिक्स है। और एक दिन में मान लो वो प्रोडक्शन करता है 500 पेन का, तो मैं अगर आपसे पूछूं कि मेरी डायरेक्ट लेबर कॉस्ट पर पेन कितनी है, तो क्या बोलोगे आप? हजार रुपए दिए सर आपने, उसने 500 पेन बनाए, तो सर आपको एक पेन बनाने में दो रुपए खर्चा आया, किसका? डायरेक्ट लेबर कॉस्ट का। ठीक है, अब मैं क्या चाहता हूं, ध्यान दो जरा, इस चैप्टर के कोर की बात कर रहा हूं मैं। मैं क्या चाहता हूं? मैं चाहता हूं अपने वर्कर्स को मोटिवेट करना, और मैं चाहता हूं मेरी कॉस्ट को कम करना। मैं चाहता हूं दो रुपए से कम हो जा रही है, क्योंकि शुरू में आपको मैंने बताया था कि प्रॉफिट को इंक्रीज करने के लिए मुझे कॉस्ट में क्या करनी पड़ेगी, रिडक्शन। अगर कॉस्ट को मैंने कम कर लिया तो मेरी बात बन गई। अब जरा ध्यान दो, कॉस्ट को कम करने के लिए मैं अगर अपने एम्प्लॉय एम्प्लॉयर के पास जाऊं और उसे मोटिवेट करूं, yes you can do it, yes you can do it, आज तुम राम हजार पेन नहीं, दो हजार पेन नहीं, पांच हजार पेन नहीं, दस हजार पेन बनाओगे, हो जाएगा मोटिवेट, हो जाएगा कुछ सेकंड के लिए। इसे बोलते हैं फर्जी मोटिवेशन। रियल मोटिवेशन क्या है? जो उसके अंदर से आएगा। उसके अंदर से क्या आ रहा है? मुझे ज्यादा पैसा कमाना है। तो मैंने दिमाग लगाया, यार ऐसा कोई फॉर्मूला, ऐसी कोई स्कीम मैं इस मिस्टर ए को दूं जिससे इसकी अर्निंग बढ़े और मेरी कॉस्ट भी कम हो। ध्यान देना, वो भी जीते मैं भी जीतूं, वो भी जीते और मैं भी जीतूं। ऐसा ना हो कि वो हार जाए मैं जीत जाऊं, या वो जीत जाए मैं हार जाऊं। मैं चाहता हूं उसकी भी जीत हो और मेरी भी जीत हो। तो मैंने क्या करा, मैंने मिस्टर ए को बुलाया, मैंने कहा मिस्टर ए मैं तुम्हें फालतू में मोटिवेट तो नहीं करूंगा, मैं तुम्हें एक काम की बात बताता हूं, मेरे भाई सुनो, आपको डेली के हजार रुपए देता हूं मैं आप, और डेली में आप 500 पेन का प्रोडक्शन करते हो। उसने बोला हाँ जी सर मैं इतने का प्रोडक्शन करता हूं। मैंने बोला यार देखो मिस्टर ए, आपको ना मैं एक स्कीम दे रहा हूं। मैंने बोला आपको मैं डेली दूंगा 1500, या डेली छोड़ो, आपको मैं स्कीम दे रहा हूं, जिस दिन, जिस दिन, ध्यान देना जरा मेरे शब्दों पे ध्यान देना, जिस दिन आपका डेली प्रोडक्शन हजार पेन का हो गया, मान लो किसी दिन आपने हजार पेन बना दिए, उस दिन मैं आपको पांच सौ रुपए एक्स्ट्रा दूंगा। मतलब हजार तो मैं देता ही था, मैं पांच सौ दूंगा एक्स्ट्रा, मतलब मैं पंद्रह सौ दूंगा। क्या लगता है आपको मिस्टर ए को लगेगा स्कीम अच्छी है? उसको लगेगा। डेली कितने कमा रहा है वो? हजार रुपए। ध्यान देना, यहां पर मैं <coughs> टाइम के बेस पे कर रहा हूं पेमेंट, प्रोडक्शन के बेस पे नहीं कर रहा हूं। मिस्टर ए का डेली पेमेंट फिक्स है हजार रुपए, वो बनाता है डेली पांच सौ पेन। मैंने मिस्टर ए को बोला देखो मिस्टर ए, तुम्हारे को मैं हजार की जगह पंद्रह सौ दूंगा जिस दिन तुम पांच सौ की जगह हजार पेन बनाओगे। मिस्टर ए क्या हो जाएगा? मोटिवेट। अब मिस्टर ए मोटिवेट हो गया।
अब ना उसे मुझे सुनानी कोई मोटिवेशनल स्टोरी, ना उसके बगल में बैठे रहना मेरे को, yes mister you can do it, you can do it, ना कुछ भी नहीं करना मुझे ऐसा। मैंने उसके कोर को पकड़ा, उसके रीजन को आइडेंटिफाई किया कि जिंदगी में चाहता क्या है और उसकी उस चाहत को अपनी चाहत से जोड़ दिया। वो चाहता है उसकी अर्निंग बढ़े, मैं चाहता हूं मेरी कॉस्ट कम हो, मैंने जोड़ दिया। अब जरा मजा देखो, मिस्टर ए ने जान लगा दिया अगले दिन, बोला कि साहब आज ही लो, आज ही खाता खोलता हूं मैं, हजार पेन बनाऊंगा। और शाम में वो आया पसीने से तर, हजार पेन बनाकर बोला साहब हजार पेन मैंने बना लिए हैं, मुझे आज हजार नहीं पंद्रह सौ रुपए दो। तो क्या हुआ, मिस्त्री की अर्निंग बढ़ गई। अच्छा बात करता हूं मेरी, मेरा क्या हुआ, तो ध्यान देना। शाम को निकाला मैंने direct labour cost per unit. पहले एक पेन को बनाने में मेरा लेबर कॉस्ट आ रहा था दो रुपए, अभी कितना आएगा, मैंने पंद्रह सौ दिए और कितने पेन बन गए, एक हजार। कितना खर्चा आया, डेढ़ रुपए पर यूनिट। क्या लग रहा है आपको, मैं पागल हूं? भाई साहब बुद्धि का इस्तेमाल किया है यहां पर। उसकी अर्निंग भी बढ़ गई, मेरी कॉस्ट भी कम हो गई, वो भी खुश मैं भी खुश। जीवन इसी का नाम है कि ऐसा काम करो कि सामने वाला भी खुश हो जाए और आप भी खुश हो जाओ। सिर्फ उसे खुश करने में मतलब रहो भैया, अगर सिर्फ उसे ही खुश करने में लगे रहे तो खुद की बैटरी डाउन हो जाएगी। तो बात समझ में आ गई ये चैप्टर क्यों पढ़ रहे हैं हम? हमने अपने एम्प्लॉय को मोटिवेट करना है, मोटिवेट करने के तरीके सीखेंगे इसके अंदर हम हम टोटल कॉस्ट निकालने के तरीके सीखेंगे इसके अंदर, टोटल लेबर कॉस्ट निकालने के तरीके सीखेंगे इसके अंदर हम। तो आइए ये बेसिक जो लिखाया मैंने अभी तक आपको, इन सबको नोट कर लीजिए, इसको नोट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। तो इस चैप्टर में हमें दो बातें सीखनी है, direct labour cost and direct expense. तो ये चैप्टर हमारा मेन इन दो पे करता है focus, direct labour cost and direct expense. तो पता पड़ेगा चैप्टर क्यों पढ़ रहे हैं हम, नंबर लाने के अलावा हमारा और रीजन भी है। और रीजन क्या है हमारा, अपने एम्प्लॉय को मोटिवेट करना ताकि हमारी कॉस्ट भी कम हो, वो ज्यादा प्रोडक्शन करे और दोनों को बेनिफिट हो। नोट करते जाएं।
ठीक है जी, चलिए बढ़े आगे, बढ़े जी आगे, थोड़ा सा बढ़ लेते हैं आगे। अभी जो कॉन्सेप्ट है बेसिक नॉलेज अभी बाकी है, आगे बढ़ते हैं। अभी मैंने आपको बताया रीजन कि हम चैप्टर आखिर पढ़ क्यों रहे हैं, अब पढ़ते हैं जी आगे। देखो प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होता है, वर्कर को दी जाने वाली पेमेंट दो बातों पे करती निर्भर। देखो पेमेंट कैसे कैसे होती है, तो पेमेंट ऑफ लेबर, ध्यान देना, एक तरीका होता है आपका पेमेंट ऑफ लेबर, आप लिख लो मेथड्स, एक होता है time based wage rate system. देखो वेज बोले वेजेस, वेज रेट सिस्टम बताता हूं अभी आपको जरा। देखो दो शब्द हैं, एक होता है सैलरी, एक होता है वेजेस, एक होता है सैलरी और एक होता है वेजेस। हालांकि इन दोनों का मतलब एक ही है कि कोई इंसान हमारी कंपनी में काम कर रहा है, हम उसे पेमेंट कर रहे हैं, बट सैलरी पे की जाती है पढ़े लिखे कामों को करने के लिए। जैसे कल को आप सीए बन गए, किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं, आपको मिलने वाले पैसे को हम टेक्निकली बोलेंगे सैलरी। बट कोई व्यक्ति अगर फैक्ट्री में काम कर रहा है, पसीना बहा रहा है, पेन असेंबल कर रहा है, उसको दी जाने वाली पेमेंट को बोलते हैं वेजेस। यानी वो क्या कर रहा है, दिमाग का इस्तेमाल कम करता है, वो ज्यादा कौन से काम करता है, हार्ड फिजिकल वाले काम करता है वो, समझ गए। तो ये फर्क है वर्ड सैलरी एंड वेजेस के अंदर। तो लेबर को पेमेंट करने के दो मेथड होते हैं, time based wage rate system. इसमें क्या होता है, जैसे कि नाम से पता पड़ रहा है, टाइम के बेस पे पेमेंट होती है, टाइम के बेस पे। जैसे डेली, डेली के सौ रुपए दूंगा, डेली के पांच सौ रुपए दूंगा, महीने के दस हजार रुपए दूंगा, महीने के तीन हजार रुपए दूंगा, महीने के पचास हजार रुपए दूंगा। मतलब यहां पर मुझे प्रोडक्शन से मतलब नहीं है। वर्कर इसमें बड़ा खुश रहता है, वर्कर को बड़ा पसंद आता है ये टाइम बेस्ड सिस्टम। यहां पर वेजेस का मतलब होता है, देखो टोटल वेजेस मतलब होता है एग्जाम्पल के लिए नंबर ऑफ डेज गुना वेज रेट पर डे। मान लो मैंने अपनी कंपनी के अंदर एक बंदे को रखा, मैंने बोला भाई पेन का प्रोडक्शन करो, आपको एक दिन के पांच सौ रुपए दूंगा या एक दिन के सौ रुपए दूंगा। दो दिन काम करेगा तो दो सौ रुपए, तीन दिन काम करेगा तो तीन सौ रुपए, चार दिन काम करेगा तो चार सौ रुपए, पांच दिन काम करेगा तो पांच सौ रुपए। बेसिकली यहां पर मुझे प्रोडक्शन से मतलब नहीं है, इसे बोलते हैं टाइम बेस्ड सिस्टम।
इसमें ना वर्कर बड़ा खुश रहता है। एक बार नौकरी मिल जाए, मेरा डेली वेज अमाउंट फिक्स हो जाए, उसके बाद काम करूंगा अपने हिसाब से, बिकॉज नौ से पांच की जॉब है, नौ बजे फैक्ट्री में पहुंच गया, पांच बजे निकलना है, अंदर काम ज्यादा करूं कम करूं कौन पूछने वाला है, क्योंकि टाइम के ऊपर बेस्ड है मेरा पेमेंट। तो, तो एक होता है मेरा time based wage rate system. Worker को ना बड़ा फायदा होता है यहाँ पर, क्यों? उसको टेंशन कम रहती है, प्रोडक्शन कम भी होगा तो क्या मुझे तो पूरा पेमेंट मिलेगा। बट यहां पर मालिक को टेंशन रहती है, यार साला काम नहीं कर रहा। तो इस सिस्टम में एक को फायदा एक को नुकसान है। दूसरा होता है आपका piece rate based wage system. Piece rate based मतलब यहां पेमेंट होती है आपकी पर यूनिट। लेबर को मैंने बोला दो रुपए पर पेन दूंगा, तू पेन बना, दो रुपए पर पेन दूंगा। आज सौ बनाएगा सौ गुना दो, पांच सौ बनाएगा पांच सौ गुना दो, तीन सौ बनाएगा तीन सौ गुना दो। अब यहां पर क्या हुआ, यहां पर मालिक खुश है, कोई टेंशन नहीं है यार, सारा जितनी बनाएगा उतनी पेमेंट करूंगा, खाली बैठा बैठे रहे, पेमेंट थोड़ी मिलेगी उस टाइम भी तेरे को, प्रोडक्शन करेगा तो पेमेंट मिलेगी। यहां पे मालिक खुश है, यहां मगर वर्कर टेंशन में, वर्कर कह रहा है यार मान लो कभी तबीयत खराब हो गई तो, कभी बुखार हो गया तो उस दिन तो कम बनाऊंगा मैं, पेमेंट कम मिलेगी। यार जिस दिन मेरी तबीयत खराब है उस दिन तो मेरे को ज्यादा पैसे की जरूरत है ना, डॉक्टर के पास जाना है मेरे को तो, और उसी दिन क्या होगा, मुझे पेमेंट कम मिलेगी। पहले वाले में क्या था, worker happy, company not happy. Second वाले में कंपनी हैप्पी, वो वर्कर नॉट हैप्पी। होता है जी, होता है। यहां पर टोटल वेजेज निकालने का फॉर्मूला होता है नंबर ऑफ यूनिट्स प्रोड्यूस्ड गुना wage rate per day, per unit, per day गलत बोल गया मैं, वेज रेट पर यूनिट। यह था हमारा सेकंड वाला मेथड। इसको नोट करते हुए चलना, आप नोट कर लो इसको आप। आओ थर्ड, थर्ड वाले को बोलते हैं piece rate wage, wage, piece rate wage system. मैं वेज भूल गया, वेज बिरयानी, हाँ, piece rate wage system with guaranteed, with guaranteed time wage. क्या मतलब है इसका? देखो दोनों जो ऊपर मेथड थे उसमें कभी वर्कर हैप्पी हो रहा था, कभी कंपनी हैप्पी हो रही थी। बट कंपनी चाहती क्या है?
अगर मैं आपसे पूछूं कंपनी चाहती क्या है, तो भाई कंपनी ये चाहती है कि मेरी कंपनी में जो भी वर्कर काम कर रहे हैं वो हैप्पी रहे, बिकॉज कंपनी अगर छोड़कर गया एम्प्लॉय तो नए बंदे को ढूंढो, नई टेंशन पालो, तो बेस्ट ये है कि भैया वो टिका रहे। तो कंपनी चाहती है बंदा खुश रहे हमारा। तो यहाँ पे कंपनी क्या करती है, एक एग्जांपल लेता हूं मैं आपको। यहाँ पे कंपनी क्या बोलती है, मान लो वेज पर डे मान लो है सौ रुपए, ठीक है, और यहां पर है वेज पर यूनिट। यहां पे ना दो सिस्टम होते हैं पेमेंट करने के, wage per day and wage per unit. तो मान लो यह मान लो आपका एक रुपया। अब आता हूं यूनिट्स प्रोड्यूस्ड, यूनिट्स प्रोड्यूस्ड मान लो एक एम्प्लॉय ने शाम तक बना दी दो सौ रुपये, दो सौ यूनिट बना दी कंपनी के पास, उसने बना दी दो सौ यूनिट्स। अरे भैया आ जा रहे इरेजर, इसने बनाई दो सौ यूनिट्स। अब देखो होगा क्या, अगर मैं निकालूं टाइम के अकॉर्डिंग तो वर्कर को मिलना चाहिए, अगर मैं निकालूं टाइम के अकॉर्डिंग तो वर्कर को मिलना चाहिए सौ रुपए, ऑलराइट। और अगर निकालूं प्रोडक्शन के अकॉर्डिंग तो वर्कर को मिलना चाहिए दो सौ रुपए। तो इस केस में होता क्या है, कंपनी क्या करती है, इन दोनों का हायर पे करती है, जो भी ज्यादा होगा वो पे कर देंगे, हायर विल बी पेड। इससे हुआ क्या, वर्कर ऑलवेज हैप्पी, यानी कि उसको अगर अपनी अमाउंट बढ़ानी है तो ज्यादा प्रोडक्शन करो, यानी सौ रुपए तो हम दे देंगे आपको मिनिमम, बट ज्यादा प्रोडक्शन करोगे तो आपको मिलने वाली वेजेस बढ़ भी सकती हैं। तो थर्ड वाली कैटेगरी में क्या होता है, worker always happy plus motivated, ज्यादा प्रोडक्शन करने के लिए, प्लस मोटिवेटेड हो जाता है ज्यादा प्रोडक्शन करने के लिए। तो ये तीन सिस्टम होते हैं जी वेजेस को पे करने के। तीनों को नोट कर लिया आपने। चलिए अब एक एग्जांपल लेता हूं मैं। आइए, सबसे बेस्ट मेथड कौन सा है, मेथड नंबर तीन। वर्कर यहां पर मोटिवेटेड भी रहेगा और सिक्योर भी फील करेगा। सिक्योर फील करेगा बिकॉज टाइम के बेस पर पेमेंट तो मिलेगी मिलेगी ना, किसी दिन कम काम किया उसने मान लो तो भी उसको पेमेंट मिलेगी टाइम के बेस पर अच्छी खासी। उसे तो सौ रुपये तो मुझे मिलने ही मिलने यार, चाहे प्रोडक्शन मेरा कम हो जाए। हाँ, लेकिन अगर मुझे वेजेस को बढ़ाना है तो ज्यादा प्रोडक्शन करना होगा। तो थर्ड वाला मेथड इज बेस्ट मेथड। चलो एक प्रैक्टिकल एग्जांपल लेता हूं मैं। मान लो एक कंपनी के अंदर तीन वर्कर हैं, वर्कर है ए, बी एंड सी, तीन वर्कर हैं जी। इन्होंने यूनिट्स प्रोड्यूस की हैं इन्होंने यूनिट्स प्रोड्यूस किए, ए ने बनाई है 40 यूनिट एक दिन के अंदर, बी ने बनाई है 80 और सी ने बनाई है मान लो 50 यूनिट्स। ठीक है जी। और क्वेश्चन में दिया गया है कि वेज रेट पर डे है सौ रुपए, पर डे है मान लो सौ रुपए। और क्वेश्चन में बोला गया है कि पीस रेट है आपका, पीस रेट मतलब वेजेस पर यूनिट, ये है मान लो आपका दो रुपए। तो क्वेश्चन बोलता है calculate, calculate wages of worker under all three methods, all three methods. तो ये एग्जाम्पल है, इसको आप खुद भी सॉल्व करने की कर सकते हैं, प्रैक्टिस एक बार ट्राई कर सकते हैं, खुद सॉल्व करिए इसको एक बार, ट्राई करिए सॉल्व करने का। चलिए मैं करता हूं सॉल्व। सबसे पहला आपका time based payment, time based method. यहां पे तो मेथड, मान लो अगर कंपनी फॉलो करे टाइम बेस्ड मेथड तो कितना मिलेगा ए को? सौ रुपए। कितना मिलेगा बी को? सौ रुपए। कितना मिलेगा सी को? सौ रुपए। बिकॉज इस केस के अंदर प्रोडक्शन से कंपनी को कोई लेना देना नहीं है, टाइम के बेस पे मिलेगी पेमेंट सौ रुपए, सौ रुपए, सौ रुपए। अच्छा अगला है, अगर हो piece rate based method number two, तो क्या होगा? ए को कितना मिलेगा? चालीस यूनिट गुना दो, अस्सी रुपए। कितना मिलेगा ए को? अस्सी रुपए, अगर कंपनी फॉलो करे method number two piece rate based. अच्छा बी को कितना मिलेगा? अस्सी, अस्सी गुना दो यानी एक सौ साठ, और सी को मिलेगा पचास यूनिट गुना दो यानी सौ रुपए। अच्छा किससे फायदा हुआ पीस रेट वाले में? पीस रेट वाले में सी को तो कोई फर्क नहीं पड़ा, बी को फायदा हुआ, ए को नुकसान हो गया। यानी आपस में क्या होगा, कंपनी के कुछ इंप्लॉइज हैप्पी हैं, कुछ नॉट हैप्पी हैं, तो कंपनी में एक अलग सा इन्वायरमेंट होगा, मजा नहीं आया काम करने के अंदर। और तीसरा क्या है आपका? गारंटी वाला, गारंटेड मेथड। ये क्या बोलता है, दोनों में जो हायर हो उसे पे करो, तो सौ और अस्सी कितना? सौ। वन हंड्रेड और वन सिक्सटी में हायर कौन सा है? वन सिक्सटी। और सौ और सौ में हायर कौन सा है? दोनों तो बराबर ही हैं, सौ। तो बताओ मेथड नंबर तीन में ए को कितना मिलेगा? सौ रुपए, बी को वन सिक्सटी और सी को हंड्रेड रुपीज। बताओ वर्कर हैप्पी होंगे या नॉट हैप्पी? तो भाई मेथड नंबर तीन जो आपका है piece rate wage wage system with guaranteed time wages, यानी piece rate method with guaranteed time based payment, इसमें क्या है, तीनों के तीनों वर्कर खुश।
तो कंपनी को भी फायदा हो गया, हमारा वर्कर खुश भी हो गया, मोटिवेट भी हो जाएगा, कंपनी में इन्वायरमेंट अच्छा रहेगा, प्रोडक्शन ज्यादा करेगा, हमारी डायरेक्ट लेबर कॉस्ट भी कम आ जाएगी। ठीक है जी, तो ये नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए जी इसको। चलिए अब एक क्वेश्चन कर लेते हैं इस कॉन्सेप्ट के ऊपर। Question number 27, question number 27 निकाल लो अपनी बुक में क्वेश्चन नंबर 27। पढ़ते हैं क्वेश्चन को। Wage, uh, wage negotiations are going on, यानी कंपनी जो वेजेस पे करती है उसका लिए क्या हो रहा है, नेगोशिएशन हो रहा है। Wages negotiation are going on with recognised labour union and management wants you as the cost accountant of the company to formulate an incentive scheme with a view to increase productivity. Underline करो वर्ड प्रोडक्टिविटी। क्या मतलब है प्रोडक्टिविटी का? प्रोडक्टिविटी का मतलब है यूनिट्स में ज्यादा प्रोडक्शन हो, प्रोडक्शन बढ़ जाए। अच्छा, इसके पहले एक वर्ड आया था इंसेंटिव स्कीम। अंडरलाइन करो वर्ड इंसेंटिव स्कीम को। इंसेंटिव स्कीम से मतलब है वर्कर्स की अर्निंग बढ़ जाए, उन सालों को मोटिवेट कर दो, उनको ऐसा इंसेंटिव दो कि वो काम करने के लिए पागल हो जाएँ। अच्छा, हम क्या है? कॉस्ट अकाउंटेंट। ये क्या होता है? costing पूरी समझ लेने के बाद प्रैक्टिकल लाइफ में अगर कभी आप कॉस्ट अकाउंटेंट बने तो आपको बहुत ही अहम जिम्मेदारी मिलेगी कंपनी के अंदर, और उस अहम जिम्मेदारी के तहत आपको कंपनी की कॉस्ट कम करने का बेड़ा दिया जाएगा। आपको बताया जाएगा कंपनी की लेबर कॉस्ट फिलहाल ये है, मटेरियल कॉस्ट फिलहाल ये है, डायरेक्ट एक्सपेंस ये है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस ये है, इन्हें कम करो बाबूजी। तो कॉस्ट अकाउंटेंट का काम होता है अपने वर्कर्स को मोटिवेट करना और कॉस्ट को कम करना, एम्प्लॉय का भी फायदा और एम्प्लॉयर का भी फायदा। तो आपको भी फ्यूचर के अंदर ऐसा हो सकता है कि लेबर यूनियन के साथ बातचीत करनी पड़े। चलिए अब पढ़ते हैं आगे क्वेश्चन को। The case of three typical workers, तीन वर्कर के बारे में बात करिए, नाम है अच्युत्या, अछूता, अछूता, चलो जो भी नाम है समझ जाओ यार, बड़ा डिफिकल्ट सा नाम है, ऐसा नाम क्यों रखते हैं लोग अपने बच्चों का। अगला है अनंता और तीसरा है गोविंदा। गोविंदा तो बढ़िया नाम है, आला रे आला गोविंदा आला। तो भाई तीन वर्कर हैं who produce respectively 180, 120 and 100 units of company's product in a normal day of 8 hours is taken up for study. देखो एक दिन इसमें इन्होंने 8 घंटे काम किया है, अंडरलाइन करो वर्ड, अंडरलाइन करो वर्ड 8 आवर्स को, अंडरलाइन करो 8 आवर्स, और इन्होंने बनाया है 180 बनाया पहले वाले ने, 120 बनाया दूसरे वाले ने और 100 बनाई तीसरे वाले ने। ठीक है, आगे बढ़ते हैं जी। Assuming that day wages would be guaranteed at 75 paisa per hour, underline करो वर्ड डे वेजेस, अंडरलाइन करो वर्ड गारंटेड, गारंटेड। क्या ये मेथड नंबर 3 है? क्या ये मेथड नंबर 3 है? नहीं, ये मेथड नंबर 3 नहीं है, कंफ्यूज मत हो जाना। ये सिर्फ बता रहा है कि आवरली रेट है इनका 75 पैसा पर आवर। तो यहां पे अगर मैं लिखूं वेज रेट पर आवर, तो यह 75 पैसा ये बता रहा है बस, और कोई मतलब नहीं है इसका। And piece rate would be based on an standard hourly output of 10 units. एक घंटे में कितनी यूनिट्स बन जानी चाहिए? एक वर्ड आया स्टैंडर्ड, अंडरलाइन करो इसको, स्टैंडर्ड। costing सब्जेक्ट के अंदर स्टैंडर्ड वर्ड का हिंदी मीनिंग है चाहिए। मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, समझ गए, चाहिए यानी कि एक घंटे में 10 यूनिट बननी चाहिए। तो बताओ, मैं अगर आपसे पूछूं कि मुझे बताओ आप वेज रेट पर यूनिट, बता पाओगे आप? सोचो जरा, एक घंटे में के 75 पैसे मिलेंगे और एक घंटे में 10 यूनिट बननी चाहिए। दोनों इंफॉर्मेशन को आपस में प्रोसेस करो, क्या निकाल पाओगे वेज रेट पर यूनिट? आराम से। देखो एक घंटे में 75 पैसे की पेमेंट करेंगे और एक घंटे में बनाएंगे 10 यूनिट्स, यानी कि जो बननी चाहिए, तो कितना हो गया पर यूनिट? तो 0.075 पर यूनिट। समझ गए? ये क्या है मेरा वेज रेट पर यूनिट। आगे बढ़ता हूं। Calculate the earning of each of 3 workers and labour cost per 100 pieces. ध्यान देना जरा, क्या निकालना है मुझे? एक तो मुझे निकालनी है अर्निंग ऑफ ईच वर्कर, यानी उन्हें कितना पैसा मिलेगा, उनकी कितनी अर्निंग है, उन्हें कितना पैसा मिलेगा। Okay, and the labour cost per 100 piece है। क्वेश्चन नॉर्मली बोलता है निकालो direct labour cost per unit, ये क्वेश्चन बोलता है ना, बट इस क्वेश्चन ने बोला नहीं, निकालो direct labour cost per 100 units. क्या निकालो? Direct labour cost पर हंड्रेड यूनिट्स। इसको निकालने का फॉर्मूला क्या? इसको निकालने का फॉर्मूला है direct labour cost per unit गुना सौ। ये जो फॉर्मूले हैं ये कॉमन सेंस वाले फॉर्मूले हैं भाई। एक को बनाने में कितना खर्चा, सौ को बनाने में कितना खर्चा। ध्यान देना। अंडर पहला है डे वेजेस, यानी अगर हम पेमेंट करें डे, डे के बेस पर, यानी अगर हम पेमेंट करें टाइम के बेस पर तो बताओ। अच्छा, दूसरा है पीस रेट, अगर हम पेमेंट करें पीस रेट के बेस पर तो बताओ। क्वेश्चन को अभी आगे मत पढ़ना, थर्ड और फोर्थ मत पढ़ना, हॉल से रोवन मत पढ़ना, सर आपने तो बोल दिया, मत पढ़ना भाई इसको। हॉल से स्कीम अभी बताई नहीं है मैंने आपको, रोवन स्कीम अभी मैंने बताई नहीं है आपको, बताऊंगा तब करेंगे। चलिए सबसे पहले करते हैं रिक्वायरमेंट नंबर वन। आप आंसर को साथ साथ में नोट भी कर सकते हैं समझने के साथ साथ। रिक्वायरमेंट नंबर वन, ध्यान देना जरा। वर्कर है मेरे पास तीन, एक है मेरा A C H Y U T, इसका नाम बोले में डर लग रहा है मेरे को यार। दूसरा है अनंता, तीसरा है गोविंदा, अल्लाह रे अल्लाह अल्लाह गोविंदा। अच्छा, पहला मेथड क्या बोलता है? डे वेजेस, मतलब time based, time based payment. अच्छा जी, अच्छा अब निकालते हैं इसकी डेली वेजेस। अच्छा, जो पहला वर्कर है उसे कितना पे करेंगे भाई? अगर पेमेंट करें टाइम के बेस पर कितना पेमेंट करेंगे? टाइम के बेस पे क्या पेमेंट करनी है? अच्छा, एक दिन में कितनी पेमेंट करनी, कितने घंटे काम करना है इनको? आठ घंटे। और एक घंटे की पेमेंट कितनी है? पिचहत्तर पैसे, मतलब प्रोडक्शन से कोई लेना देना नहीं है। तो सिंपल सी बात है भाई, आठ घंटे काम किया और रेट है zero point seven five per hour, ये आ गया छह रुपए। सेकंड वर्कर सेम आएगा, थर्ड वर्कर सेम आएगा। सेम क्यों आ रहा भाई? अरे पेमेंट करनी है टाइम के बेस पे यार, प्रोडक्शन से कोई लेना देना नहीं है। कुल पेमेंट कितनी करी तूने को? अठारह रुपए। ये क्या निकाल ली मैंने? Earning of each of three worker, जो क्वेश्चन ने मुझसे पूछा था कि वर्कर कितना पैसा कमाएंगे, उन्हें कितना पैसा मिलेगा, छह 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 रुपए मिलेगा। अच्छा, अब मुझे क्या निकालना है? Direct labour cost per hundred units, per hundred pieces. Okay, अच्छा क्या मुझे क्वेश्चन के अंदर एक्चुअल आउटपुट गिवन है क्या? Actual output, actual output given है क्या मुझे?
गिवन तो है, जरा आ जाओ ऊपर। यहां क्या लिखा था मैंने, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट पर हंड्रेड बराबर क्या होगा, direct labour cost per unit. अच्छा, direct labour cost per unit कैसे आएगी, direct labour cost per unit कैसे आएगी, तो सिंपल होगा भाई, total direct labour cost divide by total units, ये तो फॉर्मूला है। तो डेली वेजेस क्या है मेरा यहां पर, टोटल डायरेक्ट लेबर कॉस्ट, इसे मैंने ए कह दिया, और ये गिवन है मुझे टोटल आउटपुट यानी टोटल यूनिट्स। ए ने कितनी बनाई 180, बी ने कितनी बनाई 120, सी ने कितनी बनाई 100, सबने कितनी बनाई 400 यूनिट्स। आ रही है जी बात समझ में? अब मैं निकालने जा रहा हूं डायरेक्ट लेबर कॉस्ट पर 100 यूनिट्स। ध्यान देना जरा, कैसे निकालूंगा। छह रुपए खर्च हुए 180 बनाने में, तो छह बटा 180 यूनिट्स, तो इससे क्या आ जाएगा मेरा पर यूनिट, गुना कर दूंगा 100 यूनिट से, कितना आ जाएगा मेरा पर 100 यूनिट्स, यानी छह बटा एक सौ अस्सी गुना सौ, कितना आ गया मेरा तीन रुपए तैंतीस पैसे। आ गई बात समझ में? सोचो थोड़ा सोचो। छह रुपए दिए 180 बनाने के, तो छह बटा एक सौ अस्सी, तो ये आ गई मेरी पर यूनिट, गुना कर दो 100 से, तो ये आ गई मेरी पर 100 यूनिट्स। अब आगे आ जाओ, छह बटा एक सौ बीस गुना सौ, कितना आ गया ये पांच रुपए। फिर यहां पर आ जाओ, छह बटा सौ गुना सौ, कितना आ गया छह। ठीक है। अच्छा, ऑन एन एवरेज कितना आ जाएगा यहां तो, ठीक है मामला। अब मैं निकाल रहा हूं टोटलिटी के बेस पर, अब मैं निकाल रहा हूं टोटलिटी के बेस पर direct labour cost per 100 units, ये निकाल रहा हूं मैं टोटलिटी के बेस पर। तो देखो कुल मैंने पे की अठारह रुपए, कितनी बनी चार सौ बनी, तो सौ कितनी, तो अठारह बटा चार सौ गुना सौ, तो ये आ गया मेरा साढ़े चार रुपए, ये आ गया मेरा साढ़े चार रुपए। तो लो जी, एज पर डेली वेजेस या डे वेजेस या कह लो टाइम बेस्ड पेमेंट, मैंने आंसर निकाल दिया। कोई डाउट, कोई गिला, कोई शिकवा नहीं होना चाहिए।
इसको नोट कर लो। इसके बाद करेंगे सेकंड वाला, पीस रेट के बेस पे क्या करना है। चलिए बढ़ू आगे। Requirement number two, requirement number two है मेरा पीस रेट। पीस रेट मतलब प्रोडक्शन बेस्ड पेमेंट। वर्कर फिर तीन ही है मेरे पास। पहले वाले का नाम पढ़ना रिस्की है, दूसरे वाला है अनंता और तीसरा है गोविंदा। इसमें प्रोडक्शन होगी किसके बेस पर, इसमें पेमेंट होगी किसके बेस पर, यूनिट्स प्रोड्यूस के बेस पर। तो लिख रहा हूं मैं एक्चुअल आउटपुट, शॉर्ट में लिख दिया मैंने एक्चुअल आउटपुट। कितनी यूनिट्स बनाई, ये क्या है मेरा एक्चुअल आउटपुट। इसने बनाई 180, इसने बनाई 120 और इसने बनाई 100, टोटल 400 बनाई। मुझे क्या निकालनी है, इसकी टोटल वेज पेमेंट तीनों की। अच्छा मुझे क्या चाहिए, वेज रेट पर यूनिट। तो क्या मैंने वेज रेट पर यूनिट निकाली थी क्या? ऊपर देखो जरा, ये निकाली है ना मैंने, ये 0.075, ये क्या है मेरी पर यूनिट पेमेंट। अब मैं निकाल रहा हूं टोटल वेजेस, यानी जो उनको मिलेगा, जो उनकी अर्निंग है। कैसे निकालूं भाई, सिंपल है, इसे मैं अगर ए कह दूं और इसे कह दूं बी, तो ये कितना हो जाएगा, ए गुना बी कर दूं भाई, पॉइंट जीरो सेवन फाइव गुना एक सौ अस्सी कितना आ गया, तेरह पॉइंट पाँच, यानी साढ़े तेरह मिलेंगे इस भाई साहब को। तो बीस गुना पॉइंट जीरो सेवन फाइव, इसको मिलेंगे नौ रुपये और इस पहलवान को मिलेंगे साढ़े सात रुपये। टोटल हो गए तीस रुपये। अब मुझे क्या निकालना है, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट पर हंड्रेड यूनिट्स निकल जाएगा आराम से, ये तो बहुत सिंपल है। मुझे क्या निकालना है, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट पर हंड्रेड यूनिट्स। अच्छा मेरे पास क्या अवेलेबल है, तो ध्यान देना, मेरे पास ये अवेलेबल है और ये क्या है मेरी direct labour cost per unit.
सौ से गुना कर दो इसको बस, यानी पॉइंट जीरो सेवन फाइव गुना सौ कितना आ गया मेरा? साढ़े सात। यहां पे भी कितना आएगा? साढ़े सात। यहां पे भी कितना आएगा? साढ़े सात। अच्छा, अब निकालता हूं टोटल के बेस पर, तो डायरेक्ट लेबर कॉस्ट पर हंड्रेड यूनिट्स कितना पेमेंट किया? टोटल तीस रुपये पेमेंट किया। कितने यूनिट्स के लिए? चार सौ के लिए। तो सौ के लिए कितना कितना आएगा ये? साढ़े सात। लो जी, रिक्वायरमेंट नंबर दो फुलफिल हो गई। यहां पर हमने निकाल लिया पीस रेट के बेस पर। नोट कर लीजिए इसको, फिर बढ़ते हैं आगे। तो ये वाला कॉन्सेप्ट, बेसिक नॉलेज कॉन्सेप्ट जो पहले वाला, ये आपका यहां पर हो गया है जी कंप्लीट। कॉन्सेप्ट की नंबरिंग आप डाल सकते हैं, कॉन्सेप्ट नंबर वन लिख लो। चलो जी आगे बढ़ते हैं, आ जाओ भाई। यहां पे लिखा मैंने अगला कॉन्सेप्ट। आओ, कॉन्सेप्ट कहां लिखना है? कॉन्सेप्ट रजिस्टर के अंदर। क्वेश्चन कहां करना है? प्रैक्टिकल रजिस्टर के अंदर, जिसे आप प्रैक्टिस रजिस्टर भी कह सकते हो, जिसे आप न्यूमेरिकल रजिस्टर भी कह सकते हो, जिसे आप क्वेश्चन और प्रैक्टिस रजिस्टर भी कह सकते हो। आपका जो मन करे वो कहो ना यार, मैंने कहां रोका है। तो कॉन्सेप्ट नंबर टू, अगला कॉन्सेप्ट है, और ये है, लिखो जरा हेडिंग लिखो, बोनस स्कीम्स। एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एग्जाम में इस कॉन्सेप्ट में जो स्कीम्स मैं आपको पढ़ाऊंगा, क्वेश्चन बहुत आते हैं, और जब भी आएगा छह नंबर आठ नंबर से कम का नहीं आएगा, इससे ज्यादा का भी आ सकता है, मिनिमम छह नंबर आठ नंबर है, है ना। तो आखिर ये स्कीम है क्या, तो ध्यान देना जरा। वर्कर्स को मोटिवेट करने की कहानी बहुत पुरानी है। हर कंपनी अपने वर्कर को मोटिवेट करना चाहती है और चाहती है वो टाइम खराब ना करे। मोटिवेट क्यों करना पड़ रहा है मेरे भाई? वर्कर टाइम खराब करता है यार, काम नहीं करता वो।
वर्कर करता है फालतू फंड की बातें, काम नहीं करेगा जी, ज्ञान देगा पूरा, काम नहीं करेगा जी। हमने काम दिया, मुझे कैसे पता पड़ता है कि वर्कर निकम्मा है कि अच्छा है कि क्या है? मान लो मैंने अपने एक एम्प्लॉय को एक काम दिया, मैंने उसे बोला भाई ये चैप्टर है, पीडीएफ में है तेरे पास, इसे वर्ड में टाइप कर दे। मैंने क्या बोला उसको, ये चैप्टर है, इसे वर्ड में टाइप कर दे। मैंने लगाया आइडिया कि यार इसके अंदर 20 पेज है, एक पेज करने में अगर मैं 10 मिनट भी लगाऊं तो 20 पेज का मतलब हो गया 200 मिनट। क्यों? और 200 मिनट का मतलब हो गया 3 घंटे 20 मिनट। कितना हो गया? 3 घंटे 20 मिनट। तो मैंने मन में सोचा यार थोड़ा सा प्रोविजन दो इसको, तो 3.5 घंटे में ये चैप्टर वर्ड में टाइप हो जाना चाहिए। उसको मैंने कोई ऐसा टारगेट दिया ही नहीं जो वो अचीव ना कर पाए। मैंने एक पेज के 10 मिनट लिए, 20 पेज के 200 मिनट लिए, बनते हैं 3 घंटे 20 मिनट, 10 मिनट और एक्स्ट्रा दे रहा हूं, जा सुसु भी कर आइयो बीच के अंदर, पानी वानी पी लियो, मगर 3.5 घंटे में ये चैप्टर कंप्लीट हो जाना चाहिए। फिर मुझे लगा यार थोड़ा और प्रोविजन दे दो। मैंने कहा चल ठीक है, 4 घंटे में ये चैप्टर वर्ड में टाइप हो जाना चाहिए। अब हुआ क्या, 4 घंटे बाद मैंने बुलाया उसको, मैंने बोला हाँ भाई पंकज, वर्ड में हो गया पूरा का पूरा टाइप। बोला सर कैसी बातें कर रहे हो आप। मैंने क्या हो गया भाई? कह रहा सर अभी आधा हुआ है। क्या लग रहा है आपको, वर्कर अच्छा है कि निकम्मा है? भाई साहब वर्कर निकम्मा है, वर्कर काम भी नहीं कर रहा और वर्कर को बात करने की तमीज भी नहीं है। उसने क्या बोला मुझे, कैसी बातें कर रहे हो आप, समझ गए ना। उसके पास वर्किंग स्किल है ना उसके पास बिहेव की स्किल है, हाउ टू बिहेव नहीं जानता वो। आप काम भले ही खराब क्यों ना करें, बात तो तमीज से करें। तो आप बताओ मेरे मन में क्या चलेगा? देखो ना तो ये काम कर रहा है ना ये तमीज से बात कर रहा है, अभी कुछ मत कहो इसको, ले, लेकिन इसके लिए बंदा ढूंढो, इसे सालों को रिप्लेस करना है, इसको रिप्लेस करना है। अब हुआ क्या, मुझे पता पड़ गया, लेकिन यार ऐसे कब तक बंदों को रिप्लेस करता रहूं मैं? हर बार नए बंदे को ढूंढो, वो भी झूठ बोलेगा sir I can do this, I can work under pressure sir, I will work very hard sir. और जब काम करने की बारी आए, फुस सर नहीं आता, सर मैं सीख लूंगा, सर मेरी मां की तबीयत खराब है सर, सर मेरे गले में दर्द है, सर मेरे कान में दर्द है। तेरे दर्द रहता है हर जगह, करता क्या भाई तू ऐसा, हर जगह दर्द लेके घूमता है तू, दर्द दिल।
तो मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं बार बार वर्कर्स को निकालता रहूँ, नए बंदे को लाता रहूँ। तो मैंने कहा यार कोई स्कीम लानी पड़ेगी, इन कमबख्तों को मोटिवेट करो यार। तो ध्यान देना जरा, मैंने <coughs> अपने पंकज वर्कर को बोला, ध्यान दो जरा पहले मेरी बात पर। मैंने बोला मेरे बेटे, मेरे गुल्लू, मैं तुझे एक घंटे के सौ रुपए पे करता हूँ। वर्कर बोला हाँ, मैं रोज आठ घंटे काम करता हूँ सर, आप रोज मुझे आठ सौ रुपए देते हो। मैंने कहा मेरे बेटे गुल्लू, मेरी बात खत्म हो गई क्या? पहले मेरी सुनो बेटा। उन्होंने बोला हाँ जी सर सुनाइए। मैंने कहा बेटे गुल्लू, जो तुझे मैंने टाइपिंग वाला काम दिया ना बेटा, चार घंटे में, जो चार घंटे में हो जाना चाहिए। मैंने बोला बेटा देखो, इसका स्टैंडर्ड टाइम ना चार घंटे है, समझा मेरे लाल? स्टैंडर्ड मतलब चाहिए, बताया था ना मैंने भी आपको, स्टैंडर्ड मतलब चाहिए, यानी ये काम चार घंटे में पूरा हो जाना चाहिए। तुरंत बोला वो, सर ये तो मुझे मालूम है। फिर मैंने बोला गुल्लू बेटा मेरी बात सुनो बेटा, पहले आगे मत भागो, मेरी बात सुनो। मैंने बोला बेटा देखो, अगर तुमने इस काम को चार घंटे से कम समय में कर दिया तो मैं तुम्हें कुछ दूँगा। उसने पूछा क्या सर? तो मैंने उसे बोला कि देख मेरे प्यारे बेटे गुल्लू, अगर, ध्यान देना मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, अगर तूने इस काम को जल्दी कर दिया तो जो भी टाइम तू बचाएगा, मान लो अगर तूने एक घंटा बचाया, मान लो अगर तूने एक घंटा बचाया, मतलब चार घंटे वाला काम तूने तीन घंटे में कर लिया, तो मेरे प्यारे बेटे गुल्लू तूने एक घंटा बचाया, तो इस एक घंटे के बदले मुझे कितना फायदा हुआ पैसे में बता। तो गुल्लू तुरंत बोलेगा सर आपको सौ रुपए का फायदा हुआ, आप मुझे उस काम के चार सौ पे करते लेकिन आप मुझे उस काम के तीन सौ पे करोगे। मैंने बोला वाह, तू गुल्लू नहीं है यार, तू समझदार है। मैंने बोला बिल्कुल ठीक बोला तूने। तो मैंने कहा मुझे कितने बच गए घंटे का? सौ रुपए, तो फिफ्टी परसेंट मैं तुझे दे दूँगा एक्स्ट्रा। ओए होए होए, गुल्लू खुश, काम करूँगा तीन घंटे, पैसा मिलेगा साढ़े तीन सौ रुपए। हाँ, एक घंटे का अगर एक घंटा मैंने बचा लिया तो जो बेनिफिट होगा सर का, उसका फिफ्टी परसेंट मुझे एक्स्ट्रा मिल जाएगा एज बोनस, एज बोनस। हाँ, ठीक है जी, तो मैंने गुल्लू को स्कीम दे दी। अब जरा ध्यान देना मेरे आगे के सॉल्यूशन पर। पहली बात तो क्या गुल्लू इसमें मोटिवेट होगा? Answer is yes, Gullu motivate तो होगा, गुल्लू मोटिवेट होगा। गुल्लू बोलेगा यार टाइम बचा लूंगा भाई, बोनस मिलेगा। अब वो गुल्लू स्पीड में काम करेगा। अब ऐसा हो सकता है कि चार घंटे मुझे, चार घंटे बाद मुझे गुल्लू से पूछना ना पड़े, गुल्लू खुद आए तीन घंटे बाद, सर काम हो गया, वर्क इज डन सर। तो देखा उसमें अब वर्किंग स्किल भी आ गई और उसके अंदर बिहेव करने की स्किल भी आ गई, क्योंकि अब वो बोनस मांगने के लिए आया है। समझ रहे हो? इशारा मेरा ये मत समझना कि वो भीख मांग रहा है, मांग रहा मेहनत के पैसे, बट कुछ मांग रहा है ना मुझसे वो। अब वो मुझसे तमीज से बात करेगा। देखो जब भी किसी को किसी से कुछ चाहिए होता है वो तमीज से बात करता है, ये संसार का नियम है भाई। अगर आप अपने पेरेंट्स से कुछ मांगोगे ना, तमीज से बात करोगे, उससे बहस नहीं कर सकते आप उनसे, बेटा मिलेगा नहीं जो मांग रहे हो आप, नमस्ते बोलो यहां से, चलते बनो, चलो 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 चलो, समझे? ऐसा नहीं हो सकता। तो गुल्लू प्यार से बात करेगा। तो देखा इस स्कीम में दो बेनिफिट हुए मुझे, काम भी फटाफट हो रहा है और गुल्लू ठीक से बिहेव भी कर रहा है। अब जरा ध्यान देना, मान लो मेरे इस एग्जाम्पल के अंदर गुल्लू का एक्चुअल टाइम लगा मान लो तीन घंटे, ठीक है। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि गुल्लू को कितना पेमेंट मिलेगा, तो ध्यान देना जरा। टोटल वेजेस, इसकी दो पार्ट में होगी टोटल वेजेस। एक तो होगा काम करने के बदले मिला पैसा, एक होगा काम बचाने के लिए मिला बोनस। रिपीट करूं, काम जितने घंटे किया उसके बदले मिलेगा पैसा, और जितना समय बचाया उसके बदले मिलेगा बोनस। तो भाई ध्यान दो जरा, गुल्लू ने तीन घंटे काम किया है तो तीन घंटे का उसको मिलेंगे सौ रुपए, तीन घंटे गुना सौ है ना, पर आवर सौ रुपए। तो ये मिला उसे काम करने के बदले। अच्छा, गुल्लू ने एक घंटा बचाया है तो एक घंटे के यानी मेरे सौ रुपए बचाए हैं, तो गुल्लू को मिलेगा फिफ्टी परसेंट, जैसा कि मैंने उसे वादा किया था। तो गुल्लू को तीन सौ मिल गए काम करने के बदले, और गुल्लू को पचास मिल गए बोनस के रूप में। तो गुल्लू को कुल कितने पैसे मिलेंगे गुल्लू को? साढ़े तीन सौ रुपए। तो ये मिला उसे फॉर वर्क और ये मिला उसे एज बोनस। समझे बात को? तो यही इंसेंटिव स्कीम्स है। समझ में आ गया आपको एग्जांपल, बेसिक एग्जांपल। इसको चाहो तो आप नोट भी कर सकते हो एग्जांपल को।
ठीक है, <coughs> बहुत सिंपल एग्जांपल है। अच्छा, अब एक डाउट ले लेता हूं मैं जो बच्चों के मन में आता है। बच्चे कई बार डाउट पूछते हैं ये वाला, तो वो डाउट मैं आपको पहले से ही समझा देता हूं कि डाउट आपके मन में क्या आ सकता है। इस सिचुएशन के अंदर बच्चे का डाउट आता है, बच्चा बोलता है सर गुल्लू आठ घंटे काम करेगा आठ सौ रुपये मिलेंगे उसको, क्योंकि सौ रुपये घंटा उसको मिलता। मैंने कहा बिल्कुल ठीक है। तो बच्चे ने मुझसे बोला कि सर गुल्लू ने ना तीन घंटे काम किया, ठीक है, तो आपने उसको दिए साढ़े तीन सौ रुपए विद बोनस, लेकिन गुल्लू उसी काम को तीन घंटे के बजाय पूरे चार घंटे में ही करता तो चार सौ ना मिलते उसको, तो इंसेंटिव कहां हुआ ये? बच्चों के मन में डाउट आता है कि सर गुल्लू ने तीन घंटे काम किया, आपने साढ़े तीन सौ दिए बोनस जोड़कर, बट गुल्लू अगर काम चार घंटे में ही करता, बैठा रहता वो आराम आराम से करता रहता वो, टक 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 टक, चार सौ मिलते सर, तो यहां फायदा कहां हो रहा है गुल्लू को? तो मेरे भाई आपने ये मान लिया है कि गुल्लू पे जो एक घंटा बचेगा ना, यहां पर यहां पर जो गुल्लू का एक घंटा बचेगा, गुल्लू उस एक घंटे में खाली बैठा रहेगा, आपने ये मान लिया है। सोचो जरा, आपने ये मान लिया है कि गुल्लू उस एक घंटे खाली बैठा रहेगा, जबकि ऐसा है नहीं। ध्यान दो जरा, गुल्लू ने तीन घंटे काम किया, अब गुल्लू के पास बचे हैं दिन के अंदर पांच घंटे। कितनी पेमेंट मिलेगी उसको पांच घंटे की? पांच सौ रुपए। भाई ऐसा तो नहीं है ना कि गुल्लू ने अगर चार घंटे वाला काम तीन घंटे में कर लिया तो मैं उसे बोलूंगा जाए एक घंटे एंजॉय करो, नया काम दे दूंगा ना उसको मैं। तो गुल्लू ने अगर काम तीन घंटे में कर दिया तो तीन घंटे के मिले साढ़े तीन सौ रुपए। अभी कितने घंटे बचे हैं पूरे दिन के? पांच घंटे बचे। मैं उसे को, कोई और काम दे दूंगा पांच घंटे वाला, तो कितने पैसे मिलेंगे गुल्लू को? पांच सौ प्लस तीन सौ, पांच सौ प्लस साढ़े तीन सौ, गुल्लू को मिलेंगे साढ़े आठ सौ रुपए। तो देखा आपने, गुल्लू को इंसेंटिव स्कीम देने से गुल्लू का फायदा हुआ। आई बात समझ में? अगला, गुल्लू अगर चार घंटे काम करता है जैसे कि आपने बोला, कितने घंटे बचते उसके पास? चार घंटे बचते। कितने पैसे मिलते उसको? चार सौ रुपए मिलते। तो कितने पैसे मिलते टोटल उसको? आठ सौ रुपए मिलते। तो लो जी, समझ में आ रहा है फायदा? आपके वाले एग्जाम्पल में कमाएगा सिर्फ आठ सौ रुपए, यहां कमा रहा साढ़े आठ सौ रुपए। तो आपने जो ये कंपेयर किया था ना, ये मानते हुए कंपेयर किया था कि गुल्लू ने जो एक घंटा बचाया है उसके बदले उसे कुछ नहीं मिलेगा, उसके बदले वो कोई और काम करेगा और उसे पेमेंट तो मिलेगी ना। आगे जी बात समझ में?
चलिए आगे बढ़ता हूं। तो यहां पे लिखता हूं मैं पहली स्कीम जो एम्प्लॉय को मोटिवेट करने के अंदर यूज की जाती है उसका नाम है हॉल से। इसे आप हॉल से स्कीम कह सकते हो, हॉल से प्लान कह सकते हो, कुछ भी कह सकते हो। ये हॉल से क्या है? हॉल से किसी व्यक्ति का नाम है, हॉल से किसी व्यक्ति का नाम है जिसने ये स्कीम बनाई थी काफी टाइम पहले। समझ गए, किसी कंपनी में ये बहुत बड़े अधिकारी थे, बहुत बड़े ऑफिसर थे और इन्होंने इस स्कीम को डेवलप किया था। स्कीम क्या थी? तो उन्होंने बोला टोटल वेजेस बराबर, जो मैंने एग्जांपल लिया था ना गुल्लू वाला आपको, ये यही सेम बात हॉलसे ने बताई थी कि अगर कोई वर्कर अपने काम को दिए गए समय से कम समय में कर लेता है तो जो समय, जो टाइम वो बचाएगा उसके बदले उसको 50% का बेनिफिट मिलेगा। यानी कि कितने घंटे काम किया, यहां पे लिखता हूं hours worked multiplied by wage rate per hour. ये तो हो गया कितने घंटे काम किया उसके बेस में मिलने वाली पेमेंट, प्लस कितना टाइम सेव किया गुना वेज रेट पर आवर गुना 50%। तो इन्होंने क्या किया, इसको बोलते हैं टेक्निकली बोनस। इसको टेक्निकली प्यार से क्या बोलते हैं हम, बोनस। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक ऐसी इंसेंटिव स्कीम लॉन्च की जिसके अंदर वर्कर को काम देने के साथ साथ स्टैंडर्ड टाइम भी बताया जाता था कि ये काम कितने समय में हो जाना चाहिए। अगर वर्कर ने उससे कम समय में उस काम को कर लिया तो जो भी टाइम उसने बचाया है उसके बराबर जो भी कॉस्ट कंपनी की बची है उसका 50% वर्कर को फ्री में as extra as bonus incentive दे दिया जाएगा। ये थे मिस्टर हॉल से। अगर ये स्कीम मैंने बनाई होती इसका नाम होता पुरुषोत्तम स्कीम। अगर ये स्कीम आपने बनाई होती इसका नाम होता प्रिया स्कीम। जो भी नाम है आपका, प्रिया, प्रदीप, गुल्लू, हो सकता है ना गुल्लू की स्कीम भी हो, हालांकि नाम से गुल्लू लग रहा है वो तो स्कीम कोई अप्लाई नहीं करेगा कंपनी के अंदर।
तो एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आते हैं। आइए मैं एक एग्जांपल लेता हूं इसके ऊपर प्रैक्टिकल, ताकि आप समझ जाओ। एग्जाम्पल लिखो, वर्कर को एक काम दिया और उस काम को 40 घंटे में हो जाना चाहिए। ये स्टैंडर्ड टाइम है, शॉर्ट में लिखा मैंने S T D dot, standard time. तो standard time for a work is 40 hours. इसको सिंपल लैंग्वेज में बोलते हैं time allowed, A for allowed, यानी इस काम को करने के लिए हमने आपको इतना टाइम अलाउ किया है। और मान लो वर्कर ने एक्चुअल टाइम जो लिया है वो है मान लो 25 घंटे। इसको सिंपल लैंग्वेज में बोलते हैं time taken, T for taken. Wage rate है छह रुपए पर आवर, वेज रेट कितनी है, छह रुपए पर आवर। और क्वेश्चन बोलता है calculate total wages under Halsey scheme, calculate total wages under Halsey scheme. तो आइए निकालता हूं सॉल्यूशन। यहां पे लिखा मैंने टोटल वेजेस, तो दो पार्ट थे इसके भाई, जो काम जितने घंटे काम किया उसके बेस पे पेमेंट करेंगे पहले तो। तो फॉर्मूला क्या था, कितने घंटे काम किया, एक्चुअल, एक्चुअल टाइम वर्कड या एक्चुअल आवर्स वर्कड गुना वेज रेट। 25 घंटे काम किया तो भाई 25 घंटे गुना 6। फॉर्मूला कौन सा लगा रहा हूं, फॉर्मूला ये तो लगा रहा हूं, ये वाला फॉर्मूला, आवर्स वर्कड गुना wage rate per hour plus time saved गुना वेज रेट पर आवर गुना 50%। तो भाई 25 घंटे काम किया, 6 रुपए रेट है, टाइम सेव्ड कितना, टाइम सेव्ड कितना, तो भाई 40 माइनस 25, यही टाइम सेव्ड है, गुना 6 रुपए गुना 50%, कितना आ गया ये, तो भाई ये आ गया 195। लो जी, ये आ गया total wages under Halsey scheme. आया समझ में? Very very simple. कैसे ये स्कीम एम्प्लॉय को मोटिवेट करती है, कैसे फायदा है, अ, कंपनी को, कैसे फायदा है एम्प्लॉय को, आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्कीम।
अच्छा, यहां पर मैं आपको एक ट्रिक देना चाहता हूं कि याद कैसे रखें, ध्यान देना जरा। ये तो बहुत सिंपल है, जितने घंटे काम किया, देखो जितने घंटे काम किया उसकी पेमेंट है ये, ये टाइम बचाने की पेमेंट है और ये 50% है। ध्यान देना जरा, ध्यान दो, ध्यान दो, ध्यान दो, कितना है 50%। तो मेन मुझे याद करवाना आपको 50% है, ध्यान देना जरा। स्कीम का नाम है हॉल से, तो एच फॉर हॉल से और एच फॉर हाफ, हाफ बोले तो 50%, एच फॉर हाफ, हाफ बोले तो 50%। अब जरा खास बात, एक और खास बात, क्वेश्चन बोलता है, यहां पे लेता हूं मैं केस वन, क्वेश्चन बोलता है calculate wages as per Halsey scheme. Question बोलता है calculate wages as per Halsey scheme, तो बोनस कितना पे करोगे? 50%, यानी कि ये परसेंटेज कितनी होगी? 50%। Bonus will be paid, bonus will be 50%। Simple सी बात है, फॉर्मूले में ये मतलब है। क्वेश्चन में दिया हुआ है calculate total wages under Halsey scheme, बस रुको इसको प्रॉपरली लिख ही देता हूं मैं। केस वन, क्वेश्चन बोलता है calculate total wages under Halsey scheme, तो बोनस इतना होगा 50%, एच फॉर होलसे और एच फॉर हाफ, हाफ बोले तो 50%। बट मान लो, बट मान लो क्वेश्चन में बोला गया calculate total wages under Halsey scheme और लिखा है विद 50% बोनस है। क्वेश्चन क्या बोलता है? Calculate total wages under Halsey scheme with 50% bonus, तो बोनस कितना पे होगा? अब भी 50% ही होगा, मतलब कोई चेंज नहीं आया, कोई चेंज नहीं आया। भले क्वेश्चन ने मुंह से बता दिया कितना परसेंट, 50%। ये 50% का मतलब मेरा क्या है, ध्यान दो, पूरा फॉर्मूला मेरा सेम रहेगा। यहां बात कर रहा हूं मैं इसकी परसेंटेज की। क्वेश्चन ने बोला calculate total wages under Halsey, तो 50%। क्वेश्चन ने बोला calculate total wages under Halsey scheme with bonus 50%, तो भी रहेगी 50%। बट ध्यान दो, कई बार एग्जाम में, एग्जाम में इंस्टीट्यूट मजे लेता है। इस बार इंस्टीट्यूट ने बोला calculate total wages under Halsey scheme with forty percent bonus है। तो भाई जब क्वेश्चन ने अपने मुंह से बोल दिया ना फोर्टी परसेंट, तो भाई बोनस लेना पड़ेगा फोर्टी परसेंट। मतलब फॉर्मूला पूरा सेम रहेगा, बस जहां लिखता हूं फिफ्टी परसेंट वहां क्या लिख दूंगा मैं अब फोर्टी परसेंट, वहां क्या लिखूंगा मैं अब फोर्टी परसेंट। तो ये ध्यान रखना, क्वेश्चन कुछ नहीं बोले फिफ्टी परसेंट, क्वेश्चन बोले fifty percent fifty percent, question fifty percent के अलावा कोई और परसेंटेज बोल दे तो भाई साहब वही परसेंटेज हमें अप्लाई करनी पड़ेगी उस क्वेश्चन को सॉल्व करते वक्त। बड़ी खास बात है, एग्जाम में अगर ऐसा क्वेश्चन आ गया, आपने बस हॉल से पढ़ा, आगे अगर कुछ दिया आपने पढ़ा ही नहीं और फिफ्टी परसेंट से सॉल्व कर दिया, नंबर नहीं मिलेंगे। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना बहुत जरूरी है। costing के क्वेश्चन को पढ़ना मतलब किसी की विल को पढ़ना, और विल पढ़ना मतलब बहुत ध्यान से पढ़ना, किसको क्या मिला है, किसको क्या मिला है। तो यह था मेरा हॉल से स्कीम। चलिए ब्रेक का वक्त हो चला है, तो लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और क्लास कंटिन्यू करेंगे ब्रेक के बाद। Thank you.
Welcome back after the break. Break के बाद आप सभी का क्लास में हार्दिक स्वागत है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये थी हमारी स्कीम नंबर वन। अब लिखते हैं scheme number two. Scheme number two है आपकी Rowan scheme, R O W A N, Rowan scheme. इसे रोवन प्लान भी कह सकते हैं। तो भाई साहब मेरी खास बात यही है कि कॉन्सेप्ट को सिखाने के बाद, डीपली समझाने के बाद, प्रैक्टिकली लिंक करने के बाद उसको याद करने की टेक्निक भी आपको मैं देता हूं, ताकि आपको एग्जाम के अंदर फटाक से फॉर्मूला याद आए, फॉर्मूले में कोई मिस्टेक ना हो, आप कैलकुलेशन फिट करो, आंसर निकालो, नंबर लो, सीए बनो। आओ भाई रोवन स्कीम। हुआ क्या कि मैं पहले लिख लेता हूं यहां पर टोटल वेजेस जो थी एज पर हॉल से, ध्यान देना। तो हमने क्या बोला वहां पर, आवर्स वर्कड यानी कितने घंटे काम किया, multiplied by wage rate per hour plus time saved Guna wage rate per hour गुना फिफ्टी परसेंट। देखो ये स्कीम जो मैंने आपके सामने लिखी है ना, ये एज पर हॉल से है। हॉल से ने बोला कि मैं अपने वर्कर को इस हिसाब से पेमेंट करूंगा कि उनको फिफ्टी परसेंट का बोनस दूं। अब हुआ क्या, जब हॉल से ने ये स्कीम लॉन्च करी तो इस स्कीम के फायदे तो आपको दिखे गए। वर्कर मोटिवेट होता है, कम समय में काम करता है, उसको ज्यादा पेमेंट मिलती है, मुझे ज्यादा प्रोडक्टिविटी मिलती है, तो मतलब उसका भी फायदा और मेरा भी फायदा, विन विन सिचुएशन। तो हुआ क्या कि हॉल से ना बहुत फेमस हो गया, और जैसा कि आपको मालूम है जब कोई इंसान फेमस हो जाता है ना तो जलने वालों की कमी नहीं होती है। तो वैसे ही कुछ रोवन के साथ भी हुआ, हॉलसे के साथ भी हुआ, हॉलसे हो गया फेमस। अब जब हॉलसे फेमस हो गया तो एक बंदा था रोवन, क्या नाम था इनका, रोवन। इनको थोड़ी सी ईर्ष्या हुई, इनके मन में कुछ नेगेटिविटी आई और इनको लगा कि यार हॉलसे की जो स्कीम है मैं इसमें कुछ चेंज कर देता हूं और अपने नाम से स्कीम को लॉन्च कर देता हूं, कि मैं कुछ चेंज कर देता हूं और अपने नाम से स्कीम को लॉन्च कर देता हूं। तो इन्होंने क्या दिमाग लगाया देखो जरा, इन्होंने इस फिफ्टी परसेंट को काट दिया। अच्छा, इन्होंने बोला टाइम टेकन बटा टाइम अलाउड के रेशो में बांटो। लो जी, इन्होंने पूरी स्कीम में कुछ चेंज नहीं करा, इन्होंने बस एक चेंज करा कि जहाँ पर जहाँ पर हॉलसे ने 50 परसेंट बोला था, वहाँ पर इन्होंने बोल दिया टाइम टेकन बटा टाइम अलाउड रेशो। यानी 50 परसेंट लेने के बजाय इन्होंने दे दिया टाइम टेकन बटा टाइम अलाउड, कितना समय लगा डिवाइड बाय टाइम अलाउड, बस यही फ़र्क है। तो आइए जो एग्जाम्पल मैंने ऊपर लिया था वही सेम एग्जाम्पल लेके सॉल्व करते हैं। वहाँ पे क्या था, स्टैंडर्ड टाइम कितना था, 40 घंटे, एक्चुअल टाइम कितना था यानी कि टाइम टेकन कितना था 25 घंटे, और वेज रेट क्या था, वेज रेट वेज रेट था छह रुपए पर आवर। ये क्वेश्चन था ऊपर। तो आइए अब इसी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं एज पर रोवन स्कीम। अगर कंपनी ने रोवन स्कीम को इंप्लीमेंट किया होता तो कितना पेमेंट दिया होता, तो टोटल वेजेस बराबर कितने घंटे काम किया, 25 घंटे काम किया। क्या रेट है, छह रुपए का रेट है। कितने घंटे बचाए, 40 माइनस पच्चीस यानी 15 घंटे बचाए। क्या रेट है, छह रुपए रेट है। गुना गुना, ध्यान दो ध्यान दो, टाइम टेकन कितना है, 25 घंटे, टाइम अलाउड कितना है, 40 घंटे। लो जी बस निकाल लो तो भाई 15 गुना छह बटा गुना 25 डिवाइड बाई 40 और प्लस कर देंगे 25 गुना छह, तो भाई साहब ये आ गया 206.25। अब बताओ क्या हुआ, पहले कितना आ रहा था एज पर हॉल से, तो ऊपर एग्जांपल में देखो पहले एज पर हॉल से आ रहा था 195 और अभी कितना आ रहा है 206.25। क्या समझे, सिंपल मतलब है रोवन ने रोवन ने इंप्लॉय की पेमेंट को बढ़ा दिया। तो मुझे बताओ ऐसे केस के अंदर, ऐसे केस के अंदर किसी भी कंपनी के अंदर, ऐसे केस के अंदर किसी भी कंपनी के अंदर इंप्लॉइज किस स्कीम को ज्यादा प्रेफर करेंगे, तो जवाब है रोवन स्कीम। तो कुल मिलाकर दो स्कीम है जो इंप्लॉइज के मोराल को बूस्ट करने के लिए अप्लाई की जाती है कंपनीज में, जिससे कंपनी को, जिसमें कंपनी टाइम सेव्ड के बदले उनको जो भी फायदा हुआ है कंपनी का उसका कुछ बेनिफिट शेयर करती है। हॉल से में शेयर किया जाता है फिफ्टी परसेंट और रोवन के अंदर टाइम टेकन बटा टाइम अलाउड। ये तो हो गया जी कॉन्सेप्ट। अब मैं आपको बताता हूं इसको याद करने की टेक्निक। देखो आपको रटाने की टेक्निक, आर टी ए मतलब रटाने की टेक्निक, आपको <coughs> रटाने की टेक्निक बता रहा हूं मैं। एग्जाम में आर फोर क्या याद करना है आपको? रोवन, वो आ ही जाएगा। टी फोर क्या याद करना है आपको? टी फोर याद करना है आपको टाइम टेकन, यानी इस वाले अल्फाबेट की बात कर रहा हूं, रुको जरा मैं इसको अलग से हाईलाइट करूंगा। तो ये टी इस रेड वाले टी को रिप्रेजेंट करता है टेकन, और A means time, A for allowed, समझ गए ना, ए फॉर अलाउड। तो भाई आर से क्या याद आएगा? रोवन याद आएगा। अगले टी से क्या याद आएगा? टाइम टेकन, टेकन का टी याद आएगा, पहला वर्ड है, पहला अल्फाबेट है टेकन, टी टी, और A allowed, A for allowed. तो ये क्या है मेरा, इसे बोलते हैं एक्चुअल टाइम, जो टाइम एक्चुअल में लगा है काम को करने में। इसे बोलते हैं स्टैंडर्ड टाइम, जो टाइम मैक्सिमम लगना चाहिए था, मतलब एक प्लान्ड टाइम। जैसे मान लो मैं costing के क्वेश्चन आपको दूं एज होमवर्क और आपको बता दूं कि भाई इस क्वेश्चन को करने में ना आपको इतना समय लगना चाहिए, तो जो लगना चाहिए वाला समय वो तो आप कहलाएगा आपका स्टैंडर्ड टाइम, और जो समय आपने एक्चुअल में लिया उसे बोलेंगे हम एक्चुअल टाइम। जो टाइम लगना चाहिए था उसको बोलेंगे स्टैंडर्ड टाइम, और जो टाइम आपने लिया उसको बोलेंगे एक्चुअल टाइम। तो कुल मिलाकर जो टाइम आप सेव करेंगे ना उसके बदले आपको इंसेंटिव या बोनस मिलना चाहिए। आप अपने हिसाब से भी ये काम कर सकते हैं। तो ये हो गया टेक्निक को याद करने का तरीका, मेथड्स को याद करने का। अब मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं आपको, इसको आप अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में इंप्लीमेंट करेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा। आपको करना क्या है, आपको बनाना है आपका खुद का प्लान, है ना, कि आपको आठ घंटे पढ़ना है, छह घंटे पढ़ना है, दस घंटे पढ़ना है, ये आपको तय करना है। देखो मैं आपको ये बता नहीं सकता हूं कि आपको पढ़ना कितना है, आपको पढ़ना है आपके हिसाब से। देखो कोई कोई होता है जो रात में पढ़ लेता है अच्छे से, कोई दिन में अच्छे से पढ़ लेता है, हर किसी का अपना अपना होता है, कोई सुबह सुबह उठ के अच्छे से पढ़ लेता है। तो ये आपको देखना है कि आप किस वक्त अच्छे तरीके से पढ़ पाते हो, किस वक्त आपकी एफिशिएंसी ज्यादा होती है, ठीक है ना। अच्छा, तो आपने क्या करना है, पहले बनाना प्लान। तो आपने मान लो एक प्लान बना लिया कि मैं रोज आठ घंटे पढ़ूंगा या पढ़ूंगी, ठीक है। और फिर है क्या, आपने प्लान तो बना लिया, उस प्लान को ना आप आइटम वाइज ब्रेक कर लो, उस प्लान को आप आइटम वाइज ब्रेक कर लो कि भाई आठ घंटे में आज कौन कौन से चैप्टर मैं खत्म कर दूंगी या कर दूंगा। प्लान आपका डिटेल में होना चाहिए। फिर होगा क्या, आप एक्चुअल में करोगे पढ़ाई, तो फिर कोशिश करो कि उस आठ घंटे को आप छह घंटे में खत्म करो या सात घंटे में खत्म करो, ये कोशिश करनी है आपको। तो इससे होगा क्या, आप या तो दो घंटे बचाएंगे या एक घंटे बचाएंगे। तो जो भी टाइम आपने बचाया है ना, आप उस टाइम में आप इंजॉय करो, जो भी आपका टाइम सेव्ड है उसमें आप इंजॉय करो। आपने करना क्या है, अपने दोस्त से मिलके आ सकते हो, दोस्त से फ़ोन पे बात कर सकते हो, पार्क में टहल के आ सकते हो, जिम जा सकते हो, योगा प्राणायाम कर सकते हो, मेडिटेशन कर सकते हो, जो करना है करो। आप समोसा खाने जा सकते हो, आप लाइफ को एंजॉय कर सकते हो, मतलब कुछ भी कर सकते हो उस टाइम पर। आपको उस टाइम पर पढ़ाई की टेंशन नहीं लेनी है, बिकॉज आपने अपना आठ घंटे वाला काम छह घंटे में, सात घंटे में कर लिया है। तो कुल मिलाकर आपने अपनी ही क्लास में पढ़ी हुई स्कीम्स को अपने ही ऊपर इंप्लीमेंट करके अपने आप को मोटिवेट कर लेना है, ठीक है। चलिए, तो ये स्कीम्स हो गई आपकी समझ में आ गई आपको। चलिए वही क्वेश्चन करते हैं इसके ऊपर, क्वेश्चन नंबर 27 जिसका थर्ड और फोर्थ पार्ट पेंडिंग था। आओ क्वेश्चन नंबर 27, क्वेश्चन वही है, थर्ड पार्ट था निकालो एज पर हॉल से और फोर्थ पार्ट था निकालो एज ए रोवन से। तो देखो एज पर हॉल से निकालूं या एज पर रोवन निकालूं, उसे निकालने के लिए मेरे को चाहिए तीन बातें जो मुझे पता होनी चाहिए। पहली स्टैंडर्ड टाइम, दूसरी एक्चुअल टाइम और तीसरी वेज रेट। अगर ये तीन इंफॉर्मेशन मेरे पास अवेलेबल है तो मैं एज पर हॉल से एज पर रोवन आराम से निकाल लूंगा टोटल वेजेस। तो आइए क्वेश्चन नंबर 27 का थर्ड पार्ट करते हैं और थर्ड पार्ट है मेरा, मुझे निकालना है एज पर हॉल से। भाई तीन वर्कर हैं, पहले वर्कर का नाम मैं कभी लेता ही नहीं हूं डिस्कस के नाम के अंदर, पता नहीं किससे रखा है इसका ऐसा नाम। सेकंड है आपका अनंता और चौथा तीसरा आपका गोविंदा, गोविंदा आलारे आला। तो सबसे पहले मुझे क्या निकालना है, स्टैंडर्ड टाइम। अब जरा ध्यान दो, बड़ी मजेदार बात बताऊंगा मैं आपको। स्टैंडर्ड टाइम, स्टैंडर्ड टाइम मतलब, मतलब है स्टैंडर्ड टाइम। सर ये क्या मतलब हुआ? नहीं, standard time means standard time for actual output. Output को शॉर्ट में लिख दिया मैंने ओ ऑब्लिक पी। ध्यान देना जरा, बड़ी खास बात, मुझे किसी की परफॉर्मेंस को कंपेयर करना है। मैं आपसे ही पूछता हूं, एक एग्जांपल ले रहा हूं मैं, क्वेश्चन का पार्ट नहीं है। मैंने बच्चों को बोला कि बच्चों रोज आठ घंटे पढ़ना है और costing के मान लो अस्सी क्वेश्चन करने हैं। क्या बोला मैंने? रोज आठ घंटे पढ़ना है और costing के अस्सी क्वेश्चन करने हैं, ठीक है ना। ये प्लान है आपका। मेरे पास एक बच्चा आया, मिस्टर ए नाम है उसका, उसने चालीस क्वेश्चन किए। कितने क्वेश्चन किए? चालीस क्वेश्चन किए। और मान लो उसने क्वेश्चन करे चालीस क्वेश्चन पांच घंटे में, ये क्या है? एक्चुअल आउटपुट, ये क्या है? एक्चुअल टाइम। बताओ क्या ये बंदा एफिशिएंट है? क्या इस बंदे ने सही पढ़ाई करी है? बताओ। देखो अगर आप आठ घंटे को पांच घंटे से कंपेयर करोगे और बोलोगे साहब तीन घंटे तो बाकी हैं अभी, तो सर प्लान तो अचीव कर पाना बा, बा, बाकी है अभी तो सर। हाँ, बट ये गलत हुआ कहना। क्यों? मैं टाइम कंपेयर कर रहा हूं बट बेसिस बेसिस सेम नहीं है मेरा। मान लो मैं दो लोगों की हाइट कंपेयर कर रहा हूं, एक है चार साल की बच्ची और एक है चौबीस साल की बच्ची। बताओ क्या कंपैरिजन बेस प्रॉपर है? नहीं, वो चार साल की है, वो चौदह साल चौबीस साल की है, दोनों की हाइट में कंपैरिजन कर रहा है, मेरी बेवकूफी है भाई। इसका मतलब क्या हुआ कि जब भी मैं दो चीजों को कंपेयर करता हूं ना तो उनका बेसिस, आधार सेम होना चाहिए। मान लो मैं दो लोगों की इनकम कंपेयर कर रहा हूं, एक वो सीए जो अभी बना है और एक वो सीए जिसे बने बीस साल हो गए, तो क्या ये सही कंपैरिजन है? नहीं, कंपैरिजन ही गलत है, कंपैरिजन ही गलत है। वैसे ही यहां पर इस पांच घंटे को आठ घंटे से कंपेयर करना है, कंपैरिजन ही गलत है। तो सही कंपैरिजन क्या है? सही कंपैरिजन यह है कि मुझे निकालना चाहिए चालीस क्वेश्चन जो इसने एक्चुअल में किए हैं, इन चालीस क्वेश्चन को करने में इसे कितना टाइम लगना चाहिए था, मुझे ये निकालना चाहिए, तभी तो मेरा बेसिस सेम होगा। चालीस में इतना लगना चाहिए था, चालीस में इतना लगा, तो भाई इन चालीस क्वेश्चन को करने में कितना समय लगना चाहिए था? करो कैलकुलेट जरा सोचो। तो आप बोलोगे सर ये आ रहा है चार घंटे। कैसे निकाला आपने? भाई अस्सी क्वेश्चन के लिए आठ घंटे तो चालीस क्वेश्चन के लिए चार घंटे, यानी कि आठ बटा अस्सी क्वेश्चन गुना चालीस क्वेश्चन, ऐसा निकाला होगा आपने, बिल्कुल ठीक निकाला आपने। अब मैं कर रहा हूं कंपेयर, अब मैं क्या बोलूंगा, भाई ये जो स्टूडेंट है ना यार, ये एफिशिएंट नहीं है, ये भाई साहब एफिशिएंट नहीं है, चार घंटे में हो जाने वाला काम पांच घंटे में कर रहे हैं। अरे भाई बड़े स्लो हो तुम, एग्जाम में पेपर छूट जाएगा तुम्हारा, गाड़ी चली जाएगी। तो इसका मतलब क्या है कि जब भी मैं हॉल से और रोवन में स्टैंडर्ड टाइम निकालूंगा तो स्टैंडर्ड टाइम का मतलब है standard time for actual output. आइए तो यहां पे निकाल रहा हूं मैं, लिख रहा हूं मैं पहले एक्चुअल आउटपुट। तो कितना मेरा एक्चुअल आउटपुट, इसने बनाई थी एक सौ अस्सी यूनिट, इसने बनाई थी एक सौ बीस, इसने बनाई थी सौ और सबने मिलकर बनाई चार सौ। अब मैं लिख रहा हूं standard time, standard time question के अंदर बोला गया है एक घंटे में दस यूनिट बननी चाहिए। लिखा है ना? Piece rate would be based on a standard hourly output of ten units. एक घंटे में दस यूनिट बननी चाहिए। तो बताओ 180 यूनिट कितने घंटे में बननी चाहिए? एक घंटे में दस यूनिट बननी चाहिए। तो 180 कितने में? तो क्या बोलूँगा मैं? एक बटा दस, उल्टा लिख दिया। एक एच आर है और दस यूनिट है। एक बटा दस, एक घंटे में दस यूनिट गुना एक सौ अस्सी यूनिट। तो कितने घंटे लगने चाहिए? अठारह घंटे। यहाँ पर बारह घंटे, यहाँ पर दस घंटे। ये क्या है? स्टैंडर्ड टाइम। अच्छा अब मैं पूछ रहा हूँ आपसे, बताओ एक्चुअल टाइम कितना है? असली में कितना टाइम लगा? तो ये काम इन्होंने किया है एक दिन के अंदर, मतलब आठ घंटे तो लगे हैं इसको, आठ घंटे लगे हैं इसको, और आठ घंटे लगे हैं इसको। तो देखो आपके पास स्टैंडर्ड टाइम भी आ गया, एक्चुअल टाइम भी आ गया, तो टाइम सेव्ड आ जाएगा स्टैंडर्ड माइनस एक्चुअल। अच्छा अब मुझे निकालना है टोटल वेजेस अंडर हॉलसे। क्या था फॉर्मूला, आपको रिकॉल कराता हूं। टोटल वेजेस अंडर हॉलसे बराबर है टाइम टेकन, इसे एक्चुअल टाइम भी कहते हैं, गुना wage rate per hour plus time saved गुना वेज रेट पर आवर गुना फिफ्टी परसेंट। ये क्या है? एच पर हॉलसे, एच फॉर हॉलसे, एच फॉर हाफ, ये फॉर्मूला है। तो यही फॉर्मूला मैं यहाँ लगा दूँगा ऊपर। आओ लगाता हूँ फॉर्मूला, ये लाइन ड्रॉ करी है मैंने। अच्छा तो भाई कितने घंटे काम किया? आठ घंटे काम किया। क्या रेट है? तो वेज रेट था इसका, क्वेश्चन में दिया था वेज रेट पिचहत्तर पैसे पर आवर, तो zero point seven five plus time save कितना है, तो अट्ठारह माइनस आठ गुना जीरो पॉइंट सेवन फाइव गुना फिफ्टी परसेंट। कर दो सॉल्व, आंसर आ जाएगा नाइन पॉइंट पिचहत्तर। ऐसे निकलेगा सेकंड। एक्चुअल काम किया आठ घंटे, टाइम बचाया बारह माइनस चार, बारह माइनस आठ गुना जीरो पॉइंट सेवन फाइव गुना फिफ्टी परसेंट। दिमाग तेज चलता है पेन के कंपैरिजन में। <coughs> चार, ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव, चार घंटे बचे तो चार गुना पॉइंट सेवन फाइव गुना फिफ्टी परसेंट गुना पॉइंट सेवन फाइव, कितना आ गया ये? साढ़े सात ही आ रहा है, साढ़े सात। फिर अगला आठ गुना zero point seven five plus दस माइनस आठ गुना ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव गुना फिफ्टी परसेंट, तो भाई दो गुना पॉइंट सेवन फाइव का फिफ्टी परसेंट गुना पॉइंट सेवन फाइव, तो ये आ गया मेरा छः रुपये पचहत्तर पैसे। तीनों को कुल मिला के दिए गए हैं एक दिन में चौबीस रुपये। लो जी, निकाल ली मैंने अर्निंग ऑफ एम्प्लॉयज, निकाल ली मैंने अर्निंग ऑफ एम्प्लॉयज। अभी रुक जाओ, इसके एक और निकालनी है मुझे, और वो है डायरेक्ट लेबर कॉस्ट पर हंड्रेड यूनिट्स। आइए निकालूं डायरेक्ट लेबर कॉस्ट पर हंड्रेड यूनिट्स। तो देखो नौ रुपए पिचहत्तर पैसे दिए, एक सौ अस्सी बनाया इसने, गुना कर दो सौ से, तो nine point seven five divide by one eighty गुना सौ, तो ये आ रहा है five point four one six six, तो इसे फोर टू कर देता हूँ। हमने साढ़े सात रुपये दिए, इन्होंने एक सौ बीस बनाई, ये आ गया छः रुपये पच्चीस पैसे। हम छः रुपये पचहत्तर पैसे दिए, इन्होंने सौ बनाई गुना सौ, तो ये आ गया छः रुपये पचहत्तर पैसे। टोटल वाले भी मैं निकाल लेता हूँ। चौबीस रुपये दिए, चार सौ बनाया, तो डिवाइड बाय चार, चार सौ गुना सौ, तो चौबीस बटा चार, ये हो गया आपका छः रुपये। ये आ गई आपकी एवरेज कॉस्ट, इसको बोलते हैं एवरेज कॉस्ट छः रुपये का। तो लो जी, रिक्वायरमेंट नंबर तीन आपकी यहाँ पर हो गई फुलफिल। रिक्वायरमेंट नंबर तीन हमने एज पर हॉल से निकाल लिया। रिक्वायरमेंट नंबर चार बाकी है अभी, एज पर रो वन। ये दोनों स्कीम्स एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलो बढ़े आगे, सभी नोट भी कर लिया होगा। आओ भाई, रिक्वायरमेंट नंबर चार of this question, requirement number चार एज पर रो वन। तीन वर्कर हैं, पहले का नाम कभी नहीं पढ़ रहा हूं मैं, रिस्क नहीं ले रहा हूं मैं। दूसरा अनंता, तीसरा गोविंदा। एक्चुअल आउटपुट कितना है इनका? एक्चुअल आउटपुट इसने बनाई 180 यूनिट, इसने बनाई 120 और इसने बनाई 100, सबने मिलकर बनाई 400। अब मैं क्या निकालूंगा? स्टैंडर्ड टाइम सेम आएगा जो निकाला था पहले, 18 घंटे, 12 घंटे, 10 घंटे। एक घंटे में 10 बननी चाहिए तो 120 बनने में 12 घंटे और 100 बनने में 10 घंटे लगने चाहिए। फिर एक है आपका एक्चुअल टाइम जो क्वेश्चन में दिया हुआ है, 8 8 8, ठीक है। अब मैं क्या निकालूंगा? Total wages as per row one. Formula मेरा सेम है, बस रेशो में डिफरेंस है। अच्छा ये क्या है, जरा ध्यान देना, ये टाइम, एक्चुअल टाइम क्या है मेरा, एक्चुअल टाइम क्या है मेरा, टाइम टेकन, और ये क्या है मेरा, टाइम अलाउड। समझ रहे हो बात को? टेकन बटा अलाउड, ये रेशो है ना मेरा वहां पर। एक्चुअल टाइम का मतलब है टाइम टेकन और टाइम अलाउड स्टैंडर्ड टाइम, एक ही बात है। आओ भाई, फॉर्मूला क्या है? Total wages under row one scheme, तो क्या बोलेंगे? एक्चुअल आवर्स वर्कड यानी कितने घंटे असली में काम किया, गुना wage rate per hour plus time saved गुना वेज रेट पर आवर गुना, अब जरा ध्यान देना, ये खास बात है इसके अंदर चेंज क्या है, टाइम क्या था, आर टी ए, रटा रटा नहीं क्या अभी तक आपको, आर टी ए, तो टाइम टेकन बटा time allowed, time allowed, time taken बटा टाइम अलाउड। तो आओ भाई, 8 घंटे काम किया, रेट कितना है 0.75, अच्छा बचाए कितने, 18 माइनस 8, 10 घंटे बचाए, गुना 0.75 गुना टाइम टेकन कितना है 8 घंटे, अलाउड कितना है 18 घंटे, बस यही फर्क है इसके अंदर। 9.33। अगला 8 घंटे काम करा, 0.75, टाइम बचाया कितना, 12 माइनस 8 यानी 4 घंटे बचाए, टेकन कितना 8, अलाउड कितना 12, ये आ गया मेरा 8 रुपए। 8 घंटे काम किया, 0.75, 2 घंटे बचाए, 10 माइनस 8 2 घंटे, 0.75, टेकन कितना 8, अलाउड कितना 10।
सात रुपए बीस पैसे। लो जी, ये क्या है मेरी total wages as per row one scheme. इसके बाद एक और बच गया मेरा, क्या निकालना है, direct labour cost per hundred units, direct labour cost per hundred units, per hundred units. तो देखो नौ रुपए तैंतीस पैसे दिए, एक सौ अस्सी यूनिट बनी इसके अंदर गुना सौ। यहाँ पर आठ रुपए दिए, एक सौ बीस बनी गुना सौ। यहाँ पर सात रुपए बीस पैसे दिए, सौ यूनिट बनी गुना सौ। कैलकुलेशन तो आप कर ही लोगे। अब यहाँ निकाल लेता हूँ एवरेज कॉस्ट। तो टोटल कितना पे किया, तो यहाँ पे टोटल निकाला ही नहीं पहले, तो अभी टोटल निकालूं पहले तो यहाँ पर नौ रुपये तैंतीस प्लस आठ प्लस सात पॉइंट बीस, चौबीस पॉइंट तिरपन। तो चौबीस पॉइंट तिरपन बटा चार सौ यानी divide four hundred multiply by one hundred, तो ये आ गया मेरा six point one three two five आ रहा है, सिक्स पॉइंट एग्जैक्टली देता हूँ वन थ्री टू फाइव। बाकी निकालो आठ बटा बारह, ये आ गया सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स आ रहा, सिक्स सेवन कर देता हूँ, five point one eight three three आ रहा है, तो फाइव पॉइंट वन नाइन भी कर सकता हूँ, वन एट भी कर सकता हूँ, बात बराबर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो लो जी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन यहां पर हो गया आपका complete. Question number twenty seven, question number twenty seven is complete here. अच्छा आओ भाई आओ, आप जरा ध्यान दो, जरा ध्यान दो। देखो direct labour cost per unit, question तो कंप्लीट हो गया, अब मैं आगे बढ़ रहा हूं और अभी इसी कॉन्सेप्ट के अंदर हूं, नया कॉन्सेप्ट नहीं करवा रहा, इसी में हूं। देखो अगर मुझे निकालना हो direct labour cost per unit, तो फॉर्मूला होता है टोटल डायरेक्ट लेबर कॉस्ट, इसी को वेजेस भी कहते हैं, समझ गए, divide by total units produced. जिस फॉर्मूले का इस्तेमाल मैंने बार बार किया इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए, तो समझ में आ गई बात आपको। अगला, अगला है इफेक्टिव वेज रेट। ये क्या होता है इफेक्टिव वेज रेट? रुको ये वर्ड ही पूरा लिखूं, कहीं आप इफ लिख दो, सिर्फ इफ, यह इफेक्टिव वेज रेट। एक होती है नॉर्मल वेज रेट, एक होती है इफेक्टिव वेज रेट। एक एग्जांपल लेता हूं मैं आपको, मार, मान लो एग्जांपल क्या देना, इसी क्वेश्चन बताता हूं मैं आपको। देखो आठ घंटे काम किया, पहले वाले की बात कर रहा हूं मैं, वर्कर नंबर वन की बात कर रहा हूं। वर्कर नंबर वन क्या नाम है? अछूतिया, शुरू में आ भी लगाया मैंने, ठीक है ना। तो आठ घंटे काम किया इसने और कितने पैसे मिले? नौ रुपए तैंतीस पैसे। आओ जरा आओ, पहले वर्कर की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। इसका नॉर्मल वेज रेट क्या है? Normal wage rate, N means normal, रुको यार उसको ही पूरा लिखता हूं, नॉर्मल। इस वर्कर का नॉर्मल वेज रेट क्या है? तो भाई नॉर्मल तो है 0.75 पर आवर, यह है नॉर्मल वेज रेट। एक और होता है, इसे बोलते हैं effective wage rate. Effective, effective wage rate का मतलब होता है कि देखो नॉर्मल का मतलब क्या है, एक घंटा काम करेगा तो 75 पैसे कमाने चाहिए, एक घंटा काम करेगा तो 75 पैसे देने पड़ेंगे। ये क्या है मेरा नॉर्मल, भाई एक घंटा काम करोगे 75 पैसे मिल जाएंगे। इफेक्टिव मतलब ये होता है उसने एक घंटा काम किया तो मैंने एक्चुअल में एक घंटे की कितनी पेमेंट की, दोनों में डिफरेंस है। डिफरेंस कैसे है, आओ जरा। वर्कर ए आठ घंटे काम किया, कितना मिला पेमेंट? नौ रुपए तैंतीस पैसे। आओ जरा चेक करें इसे कितना मिला पर आवर। तो भाई नौ रुपए तैंतीस पैसे मिले इसे टोटल, और ये मिले इसे आठ घंटे के, कितना आ गया ये? One point one double six two five. तो दोनों में डिफरेंस क्या है? दोनों में डिफरेंस ये है, नॉर्मल बोलता है एक घंटे काम करोगे तो इतना मिलना चाहिए, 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 और इफेक्टिव बोलता है एक घंटे काम करने पे इतना मिला, मिला, मिला। तो नॉर्मल बात करता है फ्यूचर की, एक घंटे काम करोगे इतना मिलेगा या इतना मिलना चाहिए। इफेक्टिव बात करता है पास्ट की, एक घंटे काम करने पे इतना मिला, यानी तुमने एक घंटे काम किया तो तुम्हें एक घंटे के एक रुपए सोलह पैसे मिले। समझे बेटा? हमने कहा था पिछहत्तर पैसे देंगे, पर तुमने टाइम को बचा दिया बेटा। हम फॉलो कर रहे हैं रोमन स्कीम बेटा, तो तुमको एक रुपए सोलह पैसे के आपसे मिला है पर आवर। तो यह है मेरा इफेक्टिव वेज रेट। इसको निकालने का फॉर्मूला होता है टोटल वेजेस, इसे लेबर कॉस्ट भी कहते हैं, direct labour cost, divide by, divide by, अरे पेनुआ आ जा रे, divide by total actual hours worked. यह है इफेक्टिव वेज रेट को निकालने का फॉर्मूला।
तो ये दो फॉर्मूले नोट कर लो, direct labour cost and effective wage rate. फिर आगे बढ़ते हैं, हो गया, चलो आगे बढ़ते हैं जी। अब निकालते हैं efficiency of labour. Concept same ही चल रहा है अभी। एफिशिएंसी ऑफ लेबर, हमारा वर्कर कितना परसेंट एफिशिएंट है। देखो एम्प्लॉय सारे बोलते हैं भाई मैं तो एफिशिएंट हूँ जी, मैं तो कंपनी का ए, ए कैटेगरी एम्प्लॉय हूँ, मेरे ऊपर तो पूरी की पूरी कंपनी बेस्ड है, बट एक्चुअल में एफिशिएंट है कि नहीं है हम खुद चेक करते हैं भाई। एम्प्लॉय तो बोलेगा मैं स्टार परफॉर्मर हूं, बट क्या वो है, हम खुद चेक करेंगे। आइए चेक कैसे करते हैं ये आपको बताता हूं मैं। इसे चेक करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका है आउटपुट बेस्ड। पहला तरीका आउटपुट बेस्ड। यहां पर आउटपुट से मतलब है, यानी लिखो when standard time and actual time is same, efficiency of labour, short में लिख दिया मैंने EOL ताकि पूरा वर्ड ना लिखना पड़े मुझे बाद में। इसको निकालने का फॉर्मूला क्या होता है पहले आपको ये लिखवा देता हूं। एफिशिएंसी ऑफ लेबर निकालने का जो केस वन है, जहां पर स्टैंडर्ड टाइम और एक्चुअल टाइम सेम है, इसको निकालने का फॉर्मूला है actual output divide by standard output, गुना सौ कर लो। अब लो एग्जाम्पल समझ जाओगे आप। एक बच्चे को मैंने बोला कि डेली आठ घंटे पढ़ना है और आठ घंटे में तेरे अस्सी क्वेश्चन हो जाने चाहिए, स्टैंडर्ड आउटपुट अस्सी क्वेश्चन हो जाने चाहिए। उन भाई साहब ने एक्चुअल में आठ घंटे पढ़ाई की, मगर एक्चुअल आउटपुट सिर्फ साठ क्वेश्चन आया। बताओ भाई, मैंने बोला आपको आठ घंटे पढ़ाई करनी है, आठ घंटे में आठ क्वेश्चन कर लेने हैं आपको। उसने जान लगा दी बंदे ने, खूब मेहनत करी, खूब मेहनत करी, आठ घंटे मेहनत करी, बट साठ ही क्वेश्चन हो पाए। पहली बात तो क्या ये स्टूडेंट एफिशिएंट है? क्या ये स्टूडेंट एफिशिएंट है? आंसर इज नो। भाई आठ घंटे में अस्सी होने चाहिए थे, आठ घंटे में साठ ही करें, ये तो कंफर्म है कि एफिशिएंट तो नहीं है। तो अगला सवाल है कि कितना परसेंट एफिशिएंट है। तो आओ निकालूं एफिशिएंसी ऑफ लेबर। फॉर्मूला क्या है? Actual output divide by standard output, यानी साठ क्वेश्चन डिवाइड बाय अस्सी क्वेश्चन गुना सौ। तो भाई साहब ये सिर्फ सेवेंटी फाइव परसेंट एफिशिएंट है।
एग्जाम के अंदर ऐसा हो सकता है कि ये सिर्फ 75 मार्क्स का क्वेश्चन कर पाए, एग्जाम में ऐसा हो सकता है ये सिर्फ 75% क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाए। इनकी स्पीड कम है भाई साहब, ये एफिशिएंट नहीं है। एफिशिएंट होने का मतलब होता है 100% एफिशिएंट, तो ये ओवर एफिशिएंट नहीं है, नॉर्मल एफिशिएंट नहीं है, ये तो बिलो एफिशिएंसी काम कर रहे हैं 75% पर। तो नोट कर लो इसको, यह है output based efficiency of labour को निकालने का फार्मूला। अब ये फॉर्मूला ऐसा क्यों बना, लॉजिक समझ गए आप with the help of this example. चलिए बढ़ूं आगे। ये था मेरा केस नंबर 1, अब है मेरा केस नंबर 2। पहला क्या था, आउटपुट बेस्ड, दूसरा क्या है, टाइम बेस्ड। अब लिखो when standard output and actual output is same, तो एफिशिएंसी ऑफ लेबर को निकालने का formula standard time divide by actual time. लो जी एग्जांपल, मैंने बच्चे को बोला 8 घंटे पढ़ना है, मैंने बच्चे को बोला आज 80 क्वेश्चन हो जाने चाहिए, 80 क्वेश्चन हो जाने चाहिए। उसने 80 क्वेश्चन कर लिए, मगर इन 80 क्वेश्चन को करने में उसे 10 घंटे लग गए। लो जी 80 क्वेश्चन तो कर लिए बट टाइम लग गया ज्यादा। बताओ क्या ये स्टूडेंट एफिशिएंट है? 8 घंटे में हो जाने चाहिए वाला काम 10 घंटे में कर रहा है, क्या ये एफिशिएंट है? आंसर इज नो, ये इनएफिशिएंट है। तो कैसे निकालूं? फॉर्मूला क्या है? स्टैंडर्ड टाइम बटा एक्चुअल टाइम। हाँ ये एक्चुअल टाइम है, not standard, this is my actual time. तो 8 बटा 10 गुना 100, तो ये स्टूडेंट 80% एफिशिएंट है बस, ये स्टूडेंट 80% एफिशिएंट है। तो ये है जी कॉन्सेप्ट, नोट कर लिया इसको आपने। चलिए इसके बाद करेंगे क्वेश्चन। आओ जरा क्वेश्चन कौन सा करेंगे, आओ जी क्वेश्चन नंबर करते हैं 13, क्वेश्चन नंबर 13, क्वेश्चन नंबर 13।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन करना है, पढ़े क्वेश्चन को। Bonus paid under Halsey plan, underline करो वर्ड बोनस, यहां सिर्फ बोनस की बात कर रहा है, कह रहा है bonus paid under Halsey plan with fifty, with bonus at fifty percent. लो जी, यहां पे क्या बोला, विद फिफ्टी परसेंट। हॉलसे में होता भी कितना है, fifty percent of the time saved equals bonus paid under Rowan scheme. When will this statement hold good? Your answer should contain the proof. ये कह रहा बताओ ऐसा कब होगा जब आपने जो बोनस पे किया है अंडर हॉल से ये इक्वल होगा बोनस पेड अंडर रोवन से। ऐसा कब होगा, इसे प्रूफ करो। तो देखो बोनस पेड मतलब क्या होता है यहां पर, टाइम सेव्ड गुना वेज रेट गुना फिफ्टी परसेंट। यहां पे क्या होता है, टाइम सेव्ड गुना वेज रेट गुना टाइम, बताओ टेकन बटा time allowed, time, time taken बटा टाइम अलाउड। इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, बेसिक मैथमेटिक्स है ये, जब ये नीचे आएगा कैंसिल हो जाएगा। तो कुल मिला के क्या हुई बात, कुल मिला के बात ये हुई कि when time taken to time allowed will be equal to fifty percent, then in such case bonus under both the schemes will be equal. तो लिख देता हूं यहां पर, when time taken to time allowed ratio will be fifty percent, then in such case, then in such case bonus paid under both schemes shall be equal. लो जी, क्वेश्चन इज कंप्लीट, नोट कर लो इसको आप, क्वेश्चन इज कंप्लीट। ये क्वेश्चन कंसेप्चुअल था, इसके बाद करते हैं, चलो भाई आगे बढ़े। इसके बाद करेंगे हम क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 पढ़े भाई क्वेश्चन को, ध्यान देना। एग्जाम के लिए एक टेक्निक बताना चाहता हूं मैं आपको। एग्जाम में जब भी आप कोई भी पेपर करें, चाहे costing करें या कोई और पेपर करें, वहां पे फॉलो करें रिवर्स रीडिंग टेक्निक। क्या फॉलो करें? रिवर्स रीडिंग टेक्निक। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है सबसे पहले पढ़ें क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट को, रिवर्स क्वेश्चन को उल्टा पढ़ें, पहले क्या पढ़ें उसकी रिक्वायरमेंट। आइए पढ़ते हैं रिक्वायरमेंट। रिक्वायरमेंट है what could have been his total earning and effective hourly rate had he be he been put on Halsey incentive scheme. Bracket में लिखा हुआ है 50%, ब्रैकेट में, यानी ब्रैकेट में क्या लिखा हुआ है 50%। यानी कि अगर हमने उस इंप्लॉई को हॉलसे स्कीम के तहत बोनस दिया होता, हॉलसे स्कीम के तहत पेमेंट किया होता, तो उसकी अर्निंग कितनी होती और इफेक्टिव, अंडरलाइन करो वर्ड, इफेक्टिव आवरली रेट क्या होती। अच्छा, एग्जाम में इतना पढ़ लेने के बाद आपको पता पड़ जाएगा कि यह क्वेश्चन किस चैप्टर से है और किस कॉन्सेप्ट से है। अगर उस कॉन्सेप्ट के ऊपर आपने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस की होगी, उस कॉन्सेप्ट पे आपकी पकड़ होगी, तो आपको पता पड़ जाएगा यस ये क्वेश्चन मैं कर लूंगा। इससे बेनिफिट क्या होगा? एक बेनिफिट तो होगा आपको मोटिवेशन मिलेगा। दूसरा बेनिफिट क्या होगा कि आपको सीक्वेंस सेट करने में आसानी होगी कि पहले कौन सा करूं, उसके बाद कौन सा करूं, उसके बाद कौन सा करूं, समझ रहे हैं? तो ये आसानी होगी। चलिए पढ़ते हैं भाई, अब क्वेश्चन पढ़ते हैं। कहते हैं a skilled worker in X Y Z limited is paid a guaranteed wage rate of rupees thirty per hour. लो भाई बताओ, भाई बताओ, एक घंटे के क्या पेमेंट मिलता है? बताओ भाई बताओ। तो वेज रेट है तीस रुपया पर घंटा, ठीक है। The standard time per unit for a product is four hours. एक यूनिट को बनने में चार घंटे लगने चाहिए।
ठीक है जी। बोलता है P a machine man has been paid wages under Rowan incentive plan, यानी करंटली उसको रोवन प्लान के तहत वेजेस पे की जाती है and he had earned an effective hourly rate, underline करो, earned an effective, earned an effective, earned an effective, he had earned an effective hourly rate of rupees सैंतीस पॉइंट पचास on the manufacturing of that particular product. क्या इस क्वेश्चन के अंदर अपने को एक्चुअल टाइम दिया है? जब हमें एक्चुअल टाइम दिया ही नहीं है तो हॉल से हमें कितना मिलता हम निकाल ही नहीं पाएंगे। हमें क्या चाहिए? तीन information, standard time, actual time, wage rate. हमें स्टैंडर्ड टाइम दिया है, वेज रेट दिए, एक्चुअल टाइम नहीं दिया, तो हमें एक्चुअल टाइम निकालना पड़ेगा। यही इस क्वेश्चन के अंदर खूबी है। इस क्वेश्चन को आप कैटेगरी बी में डाल सकते हैं। क्वेश्चन में कोई डिफिकल्टी नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है। कोई भी क्वेश्चन करते वक्त, चाहे costing का करें या किसी और सब्जेक्ट का करें, क्वेश्चन को कैटेगरी ए, बी और सी में डालते जाएं आपके डिफिकल्टी लेवल के हिसाब से। आपके लिए बहुत डिफिकल्ट है कैटेगरी ए, आपके लिए बिल्कुल डिफिकल्ट नहीं है कैटेगरी सी, अगर बीच में है कैटेगरी बी। इससे फायदा क्या होगा, जब भी आप रिवाइज करेंगे आपको पता होगा कैटेगरी ए वाले इतने क्वेश्चन हैं जो मुझे हाथ से सॉल्व करके देखने हैं, कैटेगरी बी वाले इतने क्वेश्चन हैं जिनके मेन मेन पॉइंट्स को वेरीफाई कर सकता हूं, और कैटेगरी सी मतलब टाइम मिले तो वेरीफाई करो वरना छोड़ दो। तो टाइम बहुत सेव होता है कैटेगरी ए बी सी करने से। एग्जाम में जितने भी स्टूडेंट्स बैठते हैं और इस टेक्निक को फॉलो करते हैं, एबीसी एनालिसिस को फॉलो करते हैं, उन सब का यह कहना है कि ये एबीसी टेक्निक एग्जाम हॉल के एक दिन पहले के लिए बेस्ट है। आपको पहले से पता होता है कौन से क्वेश्चन हाथ से सॉल्व करने हैं, किन के आंसर वेरीफाई करने हैं और किन को छोड़ देना है। ये टेक्निक जब आप इंप्लीमेंट करोगे, धीरे धीरे आप देखोगे कुछ क्वेश्चंस कैटेगरी बी से उठकर कैटेगरी सी में चले जाएंगे, कुछ क्वेश्चंस कैटेगरी ए से उठकर कैटेगरी बी में चले जाएंगे। तो धीरे धीरे एग्जाम करीब आते आते कैटेगरी ए में आपके पास नंबर ऑफ क्वेश्चन कम होंगे। ऐसा बोलो, नंबर ऑफ क्वेश्चन कम होंगे, हैंड्स मूवमेंट करो अपना, नंबर ऑफ क्वेश्चन कम होंगे, कैटेगरी बी के और भी कम होंगे, कैटेगरी सी के और भी कम होंगे। तो कुल मिलाकर आपके पास टाइम कम है, उस कम टाइम में आप इफेक्टिव आउटपुट दोगे। ऐसा करो, हैंड्स का मूवमेंट करो, इफेक्टिव आउटपुट दोगे। ये सब क्यों करवा रहा हूं आपको? इसीलिए ताकि आप थोड़ा सा फिजिकली भी एक्टिव रहो। चलो भाई, तो करते हैं इस क्वेश्चन को। हमें दे रखा है इफेक्टिव वेज रेट कितना है, साढ़े सैंतीस रुपए। अच्छा, इफेक्टिव वेज रेट निकालने का फॉर्मूला क्या है? तो फॉर्मूला है total wages divide by actual hours worked. यही है ना फॉर्मूला।
चाहो तो आंसर को नोट करते हुए चल सकते हो आप। अच्छा, मुझे निकालना है total wages as per row one, क्योंकि पेमेंट से कर रहे थे अभी हम एज पर रो वन। तो फॉर्मूला क्या होगा, आवर्स वर्कड गुना wage rate plus time saved गुना वेज रेट गुना टाइम टेकन बटा टाइम अलाउड। अच्छा, अब जरा ध्यान देना, ये क्या निकाला मैंने, टोटल वेजेस डिवाइड बाई क्या है, एक्चुअल आवर्स वर्कड। तो इसके नीचे क्या आ जाएगा, एक्चुअल आवर्स वर्कड। इसके नीचे भी क्या आ जाएगा, एक्चुअल आवर्स वर्कड। आ गया। अच्छा जी, इससे ये कट गया, कट गया जी, कट गया। आओ यहां पर इक्वल टू करो साढ़े सैंतीस, यहां पे क्या बचा, वेज रेट। तो क्वेश्चन मुझे दे रखा है वेज रेट तीस रुपए प्लस यहां पर क्या है, टाइम सेव्ड। जरा ध्यान देना, टाइम सेव्ड क्या होता है फॉर्मूला टाइम सेव्ड का? टाइम सेव्ड का फॉर्मूला होता है standard time minus actual time, यानी time allowed minus time taken. तो जरा ध्यान दो, मैं एज्यूम कर रहा हूं टाइम टेकन एज टी, तो टाइम सेव्ड क्या होगा, time allowed minus time taken गुना कितना है वेज रेट तीस, टाइम टेकन कितना, टाइम टेकन कितना टी बटा टाइम अलाउड चार, फिर एक्चुअल आवर्स वर्कड क्या है मेरी, actual hours worked time taken है यानी कि टी, तो इस टी से ये टी कैंसिल हो गया, इज इक्वल टू साढ़े सैंतीस। ठीक चल रहा है मामला यहां तक? अच्छा जी, अब क्या हो जाएगा ये ध्यान देना जरा, चार को डिवाइड कर दो कितना आ जाएगा, तीस बटा चार, ये आ गया साढ़े सात, तो ये आ गया मेरा फोर माइनस टी गुना साढ़े सात इज इक्वल टू सैंतीस पॉइंट पचास माइनस तीस, तो फोर माइनस टी बराबर हो गया, यहाँ बचेगा साढ़े सात डिवाइड बाई साढ़े सात, यानी ये आ जाएगा वन। तो ये आ गया four minus T is equal to one, तो four minus one is equal to T, hence T is equal to three. तो टी मतलब क्या था मेरा, टाइम टेकन। लो जी, मैंने क्या निकाल लिया, टाइम टेकन। क्वेश्चन सॉल्व हो गया मेरा? नो। अभी सिर्फ क्या निकाला मैंने, टाइम टेकन। अब निकाल लूंगा मैं एज पर हॉल से कितना मिलता उसको, उसका इफेक्टिव आवरली रेट क्या होता। मेरे पास तीनों इंफॉर्मेशन है, standard time, actual time, wage rate. ऐसे आप भी बॉडी के मूवमेंट करते रहो जैसे मैं कर रहा हूं, ताकि आप फिजिकली भी एक्टिव रहो। चलिए आगे बढ़ता हूं, अब निकालता हूं टोटल वेजेस अंडर हॉल से।
तो टाइम टेकन गुना wage rate plus time saved गुना वेज रेट गुना फिफ्टी परसेंट। टाइम टेकन कितना है? तीन घंटे। वेज रेट क्या है? तीस रुपए। टाइम सेव्ड कितना? फोर माइनस थ्री, कितना वेज रेट? तीस रुपए गुना फिफ्टी परसेंट। कर सकते हो सॉल्व? आराम से कर लेंगे जी। ये आ गया मेरा एक तीस का फिफ्टी परसेंट हो गया मेरा पंद्रह प्लस नब्बे, ये आ गया मेरा एक सौ पाँच। लो जी, क्वेश्चन की एक रिक्वायरमेंट तो मैंने फुलफिल कर दी। कौन सी? अर्निंग, टोटल अर्निंग। अगर हॉलसे के तहत उसको पेमेंट मिलती तो कितनी मिलती? एक सौ पाँच। अगला मैं निकालने वाला हूं effective hourly rate. Effective hourly rate, इसका फॉर्मूला क्या है? Total wages divide by actual time taken, यानी एक सौ पांच बटा तीन घंटे लगे इसको, ये आ गया मेरा पैंतीस रुपए पर आवर, पैंतीस रुपए per hour. This is my thirty five. लो जी, क्वेश्चन नंबर बाईस यहां पर हो गया आपका कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर बाईस नोट कर लो जी इसको, इतने में आगे देखता हूं और क्या करना है अपने को। चलो जी, इसके बाद करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। इस क्वेश्चन को करने से आपका कॉन्सेप्ट और ज्यादा क्लियर हो जाएगा। Question number thirty eight, question number thirty eight, a factory having the latest sophisticated machines wants to introduce an incentive scheme for its worker. Keeping in view the following. ध्यान देना, अभी आपको मैंने बताई है दो तरीके की स्कीम्स होती हैं, एक हॉल से एक रोवन, एक हॉल से एक रोवन। अभी तक मैंने आपको ये नहीं बताया कि दोनों में बेस्ट कौन सी है, हॉल से अच्छी है रोवन अच्छी है। तो मैं आपको बता रहा हूं अब रोवन अच्छी है।
हॉलसे में कुछ कमियां थी, रोवन ने सुधार दिया उसको। तो Rowan scheme is far better than Halsey. ये क्वेश्चन हमसे यही पूछेगा। पढ़ते हैं, कीपिंग इन विद द फॉलोइंग। सबसे पहले पढ़ो requirement. You are required to devise a suitable incentive scheme and demonstrate by an illustrative numerical example how your scheme answers to all the requirement of the management. Management कह रहा है तीन बातों पर, तीन बातों पर आपकी स्कीम खरी उतरनी चाहिए। हमें वो स्कीम बताओ, हम अपनी कंपनी में इंप्लीमेंट करें, अपने वर्कर्स को मोटिवेट करें और हमारी लेबर कॉस्ट पर यूनिट भी कम आए। तो देखो, इसका आंसर करने से पहले आपको मैं इसका आंसर लिखा देता हूं। लिखो भाई, Rowan scheme is far better than Halsey scheme. लो जी, खत्म हो गया आंसर। इसने बोला था you are required to devise suitable incentive scheme, बता दिया। बट क्वेश्चन क्या बोलता आगे, डेमोन्स्ट्रेट। ओए होए, ऐसे नहीं मानेगा, मुझे प्रूफ करना पड़ेगा इस बात को कि रोवन इज फार बेटर। ओ, प्रूफ करना पड़ेगा। लिखता है demonstrate by an illustrative numerical, numerical, मुझे मैथमेटिकली प्रूफ करना है इस बात को। ओए होए होए होए, मजा आ गया, मजा आ गया। How your scheme answer all the requirement of the management. तीन बातों पर अगर आपकी स्कीम खरी उतरती है तो हम मानेंगे स्कीम अच्छी है। पहला पॉइंट, पहला पॉइंट है the entire gains of improved production should not go to the worker. Entire gain, तो यहां पे लिखता हूं Rowan scheme is far better than Halsey scheme on all three points as explained below. पहला पॉइंट क्या है जी? पहला, इसको लिखते चलना आंसर को। पहला पॉइंट क्या है कि जो भी बेनिफिट होगा टाइम सेव करने से, उसका पूरा बेनिफिट एम्प्लॉय को नहीं जाना चाहिए, थोड़ा बहुत हमारे पास भी रहना चाहिए। तो एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं, क्वेश्चन ने बोला मुझे एग्जाम्पल लेना पड़ेगा। मान लो स्टैंडर्ड टाइम है चार घंटे, मान लो एक्चुअल टाइम है तीन घंटे, मान लो वेज रेट है पांच रुपए पर आवर, वेज रेट है पांच रुपए पर आवर। <coughs> मुझे बताओ टोटल गेन कितना हुआ है? टोटल गेन कितना टाइम बचा है? एक घंटा बचा है।
टाइम सेव्ड है मेरा एक घंटा। एक घंटे पे कितने पैसे बच गए? एक गुना पांच, टोटल गेन कितना हुआ? पांच रुपए। अब, अब मैं आपसे पूछता हूं, मुझे बताओ बोनस अंडर रोवन कितना पे होगा? बोनस अंडर रोवन, ध्यान देना मैं सिर्फ बोनस की बात कर रहा हूं, मैं टोटल नहीं निकाल रहा यहां पर, सिर्फ बोनस। तो बोनस में क्या होगा? टाइम सेव्ड गुना वेज रेट गुना टाइम टेकन बटा time allowed. Alright, save कितना है जी? चार घंटे में होना चाहिए, तीन घंटे में हो गया। रेट कितना है जी? पांच, टेकन बटा अलाउड, यही होगा तीन बटा चार। कितना आ गया? पांच गुना तीन बटा चार, ये आ गया मेरा तीन रुपए पिचहत्तर पैसे। मुझे कितना गेन हुआ था टोटल? पांच रुपए का। मैंने एम्प्लॉय को कितना बेनिफिट दिया? तीन रुपए पिचहत्तर पैसे। मुझे कितना बच गया? एक रुपए पच्चीस पैसे। तो कंक्लूजन क्या है? Hence entire gain does not go to worker. Worker को सारा गेन नहीं मिल रहा है। पहला पॉइंट यही था ना। तो रोवन स्कीम इस पर खरी उतरती है, नोट कर लो इसको आप। रोवन स्कीम इस पर खरी उतरती है, पहला पॉइंट। अब आओ दूसरे पॉइंट पर, नोट कर लिया सबने। अब आओ सेकंड पॉइंट पर। सेकंड पॉइंट क्या है? कहता in the name of speed quality should not suffer. अब जब बताना स्पीड मतलब क्या, जब वर्कर को मालूम पड़ गया कमबख्त को कि टाइम बचाने पे बोनस मिलेगा, क्या करेगा वो? स्पीड में काम करेगा, टाइम ज्यादा बचाने की सोचेगा। इससे क्या हो सकता है? क्वालिटी खराब हो सकती है। अगर मैं आपको इसकी तीन गुनी स्पीड से पढ़ाऊं क्या होगा? क्वालिटी सफर हो जाएगी, आपको आधी बातें समझ में नहीं आए, ऐसा हो सकता है। तो कुल मिलाकर जब किसी कंपनी के अंदर कोई वर्कर स्पीड में काम करने लगता है तो क्वालिटी में कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज हो सकता है। तो ये सेकंड पॉइंट वही है कि in the in the name of speed quality does not suffer. आइए, क्या रोवन इस पे भी खरा उतरता है? चेक करते हैं। तो मैंने लिखा न्यूमेरिकल एग्जांपल, स्टैंडर्ड टाइम चार घंटे, एक्चुअल टाइम मान लो दो घंटे, वेज रेट मान लो पांच रुपए, जो कि पहले था पांच रुपए, सेम लिख दिया मैंने पांच रुपए। बताओ भाई bonus under row one, bonus under row one, time save कितना, दो घंटे, चार माइनस दो गुना पांच, पांच रुपए वेज रेट है मेरा, गुना टाइम टेकन बटा टाइम अलाउड, टेकन कितना दो, अलाउड कितना चार, करो सॉल्व, कितना मिलेगा, पांच रुपए का बोनस मिलेगा। कोई डाउट इसके अंदर? अभी सेकंड पॉइंट खत्म नहीं हुआ है, यहां तक कोई डाउट? नो डाउट। आगे बढ़ते हैं। मान लो वर्कर को लग गया चस्का, बोला यार टाइम ज्यादा बचाओ ना यार। इसने क्या करा, स्टैंडर्ड टाइम चार घंटे ही था, इसने क्या करा, इसने काम करने में जान लगा दी और इस काम को एक घंटे में पूरा कर दिया। दो घंटे वाला काम एक घंटे में पूरा कर दिया। आओ वेज रेट सेम है, आओ निकालें इसका बोनस अंडर रो वन, कितना बचाया, चार माइनस एक, तीन घंटे बचा लिए, गुना पांच, टाइम टेकन बटा टाइम अलाउड, कितना आ गया बोनस, तीन रुपए पिचहत्तर पैसे। लो जी, कहां ये बाबूजी बोनस बढ़ाने चले थे, यहां उन्होंने बोनस कम करवा लिया। सोचो सोचो सोचो, बोनस बढ़ाने चले थे, बोनस कम कर लिया। क्या ये स्पीड बढ़ाने में इंटरेस्टेड होंगे? सोच के बोलो, नहीं होंगे। तो लिखते हैं भाई, जब वो स्पीड बढ़ाने इंटरेस्टेड होगा नहीं तो क्वालिटी सफर करेगी नहीं, तो लिखो note that bonus reduced by 1.25, hence employee will not increase speed, employee will not increase speed, hence quality will not suffer. क्या समझे? सेकंड पॉइंट पर भी रो वन स्कीम खरा उतरता है, वर्कर को स्पीड बढ़ाने के लिए डिमोटिवेट करता है क्योंकि बोनस में कमी आ जाती है।
वर्कर की साइकोलॉजी को समझो। समय ज्यादा बचाने के बावजूद भी बोनस कम हो गया, समय बचाएगा वो, आराम आराम से करेगा, धीरे धीरे करेगा, धीरे धीरे करने में क्वालिटी तो आती है, बट इतना धीरे भी नहीं करना चाहिए कि टाइम बहुत ज्यादा लग जाए। समझे मेरी बात को? स्पीड बढ़ाओ, बट इतनी भी नहीं बढ़ा दो स्पीड कि समझ में आना बंद हो जाए। चलो आगे बढ़ता हूं जी। पॉइंट नंबर तीन, पॉइंट नंबर तीन पे भी खरा उतरना चाहिए, ध्यान देना जरा। तीसरा पॉइंट बोलता है the rate setting department being newly established are liable to commit mistake. Underline करो rate setting department. Rate setting department ये होता क्या है? बेसिकली ये डिपार्टमेंट ना स्टैंडर्ड टाइम सेट करता है। अब सोचो, अगर कोई इंप्लॉई स्टैंडर्ड टाइम सेट करने वाले इंप्लॉई से सेटिंग कर ले, मेरे हाथों की तरफ देखो, सेटिंग चल रही है भाई यहां पर, सेटिंग कर ले। अगर कोई employee standard standard time set करने वाले इंप्लॉई से सेटिंग कर ले तो क्या ये स्कीम डिमोटिवेट करेगी उसको? चेक करो, आओ चेक करते हैं। मान लो एक्चुअल टाइम है तीन घंटे, स्टैंडर्ड टाइम कितना ले रहे थे अभी तक हम? चार घंटे ले रहे थे हम स्टैंडर्ड टाइम, हम ले रहे थे चार घंटे का स्टैंडर्ड टाइम। इन्होंने सेटिंग कर ली, बोला तू मेरे लिए मैं तेरे लिए। कह रहा भाई चार घंटे नहीं दस घंटे लिख दे, हम दोनों भाई भाई हैं यार, कर ले सेटिंग। तू चार घंटे मत दे टाइम मेरे को, दस घंटे लिख दे, सात घंटे बचेंगे, भर के बोनस मिलेगा, दोनों भाई आधा आधा कर लेंगे। उन्होंने कहा ठीक है भैया आओ। वेज रेट क्या है हमारा? वेज रेट है पांच रुपए। अब निकालो bonus under row one, time saved कितना? सात घंटे। रेट कितना? वेज रेट पांच, टेकन बटा अलाउड, बोनस मिलेगा साढ़े दस रुपए का। आपको बड़ा अच्छा लग रहा होगा बोनस साढ़े दस रुपए का मिल गया। रुक जाओ जरा, टोटल गेन कितना? टोटल गेन कितने घंटे बचे? सात घंटे। क्या रेट है? पांच रुपए। कितने पैसे बचे? पैंतीस रुपए। आपको लगता नहीं इंप्लॉय के पेट में दर्द होगा? यार गेन तो कंपनी को है पैंतीस रुपए का और मुझे सिर्फ साढ़े दस रुपए दे रहे हैं, सिर्फ तीस परसेंट। अरे तो हॉल से बेकार है स्कीम। कंपनी को गेन हुआ है पैंतीस परसेंट, पैंतीस रुपए का, मुझे सिर्फ साढ़े दस रुपए का दे रहे हैं बेनिफिट, मतलब सत्तर परसेंट बेनिफिट तो कंपनी खुद अपने पास रख रही है। क्या लगता है आपको साइकोलॉजिकली इंप्लॉय की तकलीफ होगी कि नहीं होगी? साइकोलॉजिकली, ह्यूमन साइकोलॉजी, उसे बड़ी तकलीफ होगी। तो यहां पे लिखता हूं मैं, employee will not be happy since he is getting या he got thirty percent sharing only. साढ़े दस मिले पैंतीस रुपए से, तो साढ़े दस बटा पैंतीस परसेंट कितना आ गया? तीस परसेंट। तो क्या समझे, नेक्स्ट टाइम क्या ज्यादा टाइम बचाएगा वो ना। तो कुल मिला के थर्ड पॉइंट पर भी रोवन स्कीम खरी उतरती है जी। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट बहुत ही कंसेप्चुअल क्वेश्चन था, इसको भी नोट कर लें आप। चलो क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर वन करता हूं। आओ भाई क्वेश्चन नंबर वन, रिक्वायरमेंट पढ़ते हैं पहले। Requirement number one, calculate effective rate of earning. ये क्या है? Effective hourly rate. Calculate effective rate of earning under Halsey and Rowan scheme. तो पहले मुझे क्या निकालना है? Total earning under Halsey Rowan divide by actual hours worked. क्या आ जाएगा? Earning, rate of earning, effective earning, समझ गए, under Halsey Rowan. Requirement number two, तो रिक्वायरमेंट नंबर टू बाद में पढ़ेंगे, चलो पहले पढ़ते हैं, अब पढ़ते हैं क्वेश्चन को। आइए क्वेश्चन को पढ़ते हैं। Z limited is working by employing fifty skilled workers. कितने वर्कर है कंपनी के अंदर? पचास। It is considering the introduction of incentive scheme either Halsey with fifty percent bonus और Rowan scheme of wage payment for increasing the labour productivity to cope up the increasing demand for the product by forty percent. भविष्य में प्रोडक्ट की डिमांड चालीस परसेंट बढ़ने वाली है।
यानी कि ज्यादा प्रोडक्शन करवाने की रिक्वायरमेंट है। तो कंपनी सोच रही है हॉल से स्कीम इंप्लीमेंट करूं या रोवन स्कीम इंप्लीमेंट करूं। Okay, it is believed that, अच्छा अभी तक मैं आपसे पूछूं, क्वेश्चन मैंने अभी तक जो पढ़ा है उसके बेस पे आपसे पूछूं कौन सी स्कीम बेटर है, क्या बोलोगे आप? Rowan scheme is always better. मैंने प्रूफ किया अभी आपको mathematically. Rowan scheme is always better, far better than Halsey scheme. But question को पढ़ते हैं। It is believed that proposed incentive scheme could bring about an average 20% increase over the present earning of the workers. It could act as sufficient incentive for them to produce more. ये, ये नहीं बोल रहा हॉल से और रोवन कौन सी बेटर है, ये बोल रहा है हमारी कंपनी के लिए वो स्कीम बेटर होगी जो हमारे एम्प्लॉय की अर्निंग को 20% से बढ़ा दे। अगर अभी 100 रुपए कमाते हैं तो भविष्य में 120 या उससे ज्यादा कमाएँ, हमारे लिए वो स्कीम बेहतर होगी। तो यहाँ पर बेहतर कहने का पैरामीटर ही डिफरेंट है। और जब क्वेश्चन ऐसा पैरामीटर दे दे तो हम नहीं बोलेंगे रोवन अच्छा है कि हॉल से अच्छा है, हम जो क्वेश्चन बोलेगा उसके बेस पर बोलेंगे रोवन अच्छा है कि हॉल से अच्छा है। अगर मान लो यहाँ पे रोवन स्कीम को इंप्लीमेंट करने से वर्कर की अर्निंग 20% से ज्यादा बढ़ जाती है, 20% या 20% से ज्यादा बढ़ जाती है, तो मैं बोलूँगा रोवन इज गुड, अदरवाइज मैं बोलूँगा हॉल से इज गुड। कोई भी स्कीम हो, चाहे हॉल से हो चाहे रोवन हो, जो स्कीम एम्प्लॉइज की अर्निंग को 20% या उससे ज्यादा से बढ़ा देगी वो स्कीम बेस्ट होगी इस क्वेश्चन नंबर 1 के लिए। आइए आगे बढ़ते हैं। Because of the assurance the increase in productivity has been observed as revealed by the figures for the month of, underline करो, for the month of April. अप्रैल महीने की बात चल रही है। नीचे दिया हुआ है hourly rate of wages guaranteed 30 रुपए। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ ये 30 रुपए नॉर्मल वेज रेट है या इफेक्टिव वेज रेट है? गारंटेड मतलब नॉर्मल वेज रेट है। आप चाहो तो लिख सकते हो इसके आगे नॉर्मल वेज रेट। आगे बढ़ो। Average time for producing 1 unit by 1 worker at previous performance is 1.975 hours. Bracket में लिखा हुआ है this may be taken as time allowed.
एक यूनिट को बनने में 1.975 आवर्स लगने चाहिए। ओहो अच्छा, आगे गिवन है number of working days in the month. अप्रैल महीने में कितने दिन एक्चुअल में काम हुआ है? 24 दिन, बाकी दिन छुट्टी होगी यार। अच्छा, number of working hours per day of each worker, एक वर्कर एक दिन में कितने घंटे काम करता है जी? 8 घंटे। मैं अगर आपसे पूछूँ पूरे महीने में कितने दिन काम हुआ? 24 दिन, एक दिन में 8 घंटे। कंपनी में कितने एम्प्लॉय हैं? 50। तो क्या इन तीन इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करके एक्चुअल टाइम टेकन निकाला जा सकता है? एक्चुअल टाइम टेकन, यस। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन गिवन है actual production during the month. अप्रैल महीने के अंदर एक्चुअल में 6120 यूनिट प्रोड्यूस की गई है। क्वेश्चन खत्म हो गया जी। अब चाहे निकालो हॉल से के हिसाब से, चाहे निकालो रोवन के हिसाब से, मुझे चाहिए तीन बातें, standard time, actual time, wage rate. तो आइए मैं निकालता हूँ स्टैंडर्ड टाइम। क्या मतलब है इसका? Standard time for actual output. एक यूनिट को बनने में 1.975 आवर लगना चाहिए, इसका मतलब है 6120 यूनिट्स को बनने में 1.975 आवर के हिसाब से 12087 घंटे लगने चाहिए। एच आर मतलब आवर्स, शॉर्ट में लिख दिया। एक्चुअल टाइम, ध्यान देना, 50 वर्कर हैं, डब्ल्यू मीन्स वर्कर, पूरे महीने में 24 दिन काम हुआ और एक दिन में 8 घंटे काम हुआ, तो पूरे महीने में कितना काम हुआ जी? 9600 घंटे काम हुआ है। अच्छा, टाइम सेव्ड निकाल सकते हो क्या? टाइम सेव्ड सिंपल है भाई, 12087 माइनस छियानवे सौ, तो 2487 घंटे की हमने टाइम की सेविंग करी। समझ गए जी? अच्छा, आइए मैं निकाल रहा हूँ टोटल वेजेस अंडर, पहला निकालता हूँ अंडर हॉल से निकालता हूँ। फॉर्मूला तो मालूम है ही आपको, फॉर्मूला अगर आप चाहें तो लिख सकते हैं, एग्जाम में तो लिखना है ही। तो क्या कितने घंटे काम किया एक्चुअल के अंदर, छियानवे सौ घंटे काम किया। क्या वेज रेट है, वेज रेट है तीस रुपए। कितने घंटे बचाए, तो भाई टू फोर एट सेवन बचाए। क्या वेज रेट है, तीस रुपए गुना फिफ्टी परसेंट। निकाल लेते हैं इसको, तीन सौ पच्चीस, तीन सौ पाँच, सिंपल है। <coughs> अब निकालते हैं अंडर रो वन। तो कितने घंटे काम किया गुना तीस रुपए, टू फोर एट सेवन घंटे बचाए गुना तीस रुपए गुना क्या होता है भाई, टाइम टेकन मतलब टाइम अलाउड, टेकन कितना छियानवे सौ, अलाउड कितना बारह हजार सत्तासी। तो ये आ गया three four seven two five eight point three eight कर लेता हूँ उसको मैं, हालांकि आ रहा है point three seven six seven six eight. Requirement number one अभी फुलफिल नहीं हुई है। अभी क्या निकाला है मैंने, सिर्फ टोटल वेजेस। आइए अब मैं निकाल रहा हूं effective rate of earning under Halsey और फिर निकालूंगा अंडर रोवन। इसका फॉर्मूला क्या है, total wages divide by actual hours worked, ये फॉर्मूला। तो भाई तीन सौ पच्चीस पे करें, तीन सौ पाँच डिवाइड बाई छियानवे सौ घंटे, यहाँ पर three four seven two five eight point three eight पे करा और घंटे हैं छियानवे सौ, तो ये आ गया मेरा छत्तीस पॉइंट सत्रह, ये आ गया मेरा thirty three point eight nine. लो जी, रिक्वायरमेंट नंबर वन मैंने फुलफिल कर दिया यहाँ पर। Requirement number one is complete.
ठीक है जी, चलो रिक्वायरमेंट नंबर टू करते हैं। रिक्वायरमेंट नंबर टू क्या बोलता है, calculate the savings to Z limited in terms of direct labour cost per piece. यानी क्या निकालना है, डायरेक्ट लेबर पर, डायरेक्ट लेबर कॉस्ट पर पीस में कितना फायदा हुआ। तो आइए चेक करता हूं कि present direct labour cost per piece कितना है, यानी पर यूनिट कितना है। तो ध्यान दो, एक यूनिट को बनने में लगता है 1.975 आर और रेट है तीस रुपए घंटा, तो कितना लग गया, उनसठ रुपए पिचानवे, उनसठ रुपए पच्चीस पैसे, फाइव नाइन पॉइंट टू फाइव। ये कॉस्ट है प्रेजेंट, है ना, फिफ्टी नाइन पॉइंट टू फाइव। अब मैं निकाल रहा हूं direct labour cost per unit under Halse और फिर निकालूंगा अंडर रोवन। इसका फॉर्मूला क्या होगा, total wages divide by total units, simple सी बात है। तो हॉल से में कितना पे किया है, हॉल से में पे किया है हमने थ्री टू फाइव थ्री, मतलब पे करेंगे three two five three zero five. Unit से मेरी जो ये बनाएगा छः हज़ार एक सौ बीस यूनिट्स। तो यहाँ पर आ गया मेरा, ये आ गया मेरा fifty three point one five. अच्छा जी, और रो वन में, रो वन में पेमेंट बनती है three four seven two five eight point three eight divide by six one two zero units, fifty six point seven four. अब मैं निकाल रहा हूं savings in direct labour cost per unit under Halse और अंडर रोवन, अंडर हॉल से और अंडर रोवन। तो देखो अंडर हॉल से कितने की पड़ेगी, 53.15, पहले कितने की थी 59.25, तो 59.25 माइनस 53.15, तो यहाँ पे बेनिफिट हो रहा है छह रुपये दस पैसे का। फिर यहाँ पर 59.25 की पड़ रही थी, रोवन में पड़ेगी 56.74 की, तो यहाँ बेनिफिट होगा दो रुपए इक्यावन पैसे का। यह रिक्वायरमेंट नंबर टू, दो रुपए इक्यावन पैसे का बेनिफिट है। Requirement number two. Requirement number तीन पढ़ते हैं। कहता है advise Z limited about selection of scheme. अगर मैं इस क्वेश्चन को सिर्फ यहीं तक पढ़ूं कि advise Z limited about selection of scheme, तो बताओ जरा, अगर मैं ट्वेंटी परसेंट वाली कंडीशन इग्नोर कर दूं, क्वेश्चन में ना दिया हो, तो मैं क्या बोलूंगा? अच्छा, कंपनी के व्यू पॉइंट से कौन सी स्कीम बेहतर है कंपनी के व्यू पॉइंट से? तो भाई कंपनी के व्यू पॉइंट से हॉल से बेटर है। क्यों? यहां कितना बच रहा है? छह रुपए दस पैसे। देख रहे हो आप, यहां कितना बच रहा है? छह रुपए दस पैसे। तो ज्यादा फायदा मुझे कहां पर है? हॉल से में। अगर मैं सिर्फ देखूं किसको, कंपनी को देखूं, मैं इंप्लॉय से मुझे मतलब ना हो, मैं बोलूंगा मेरे लिए हॉल से is better. But question में क्या बोला गया है? हमें देखना है इंप्लॉय की अर्निंग को, और क्या बोला है? टू फुलफिल देयर एश्योरेंस। तो आइए, कंपनी की प्रेजेंट अर्निंग कितनी है? प्रेजेंट, तो देखो प्रेजेंट अर्निंग कैसे निकालूंगा? एक्चुअल टाइम गुना वेज रेट। भाई छियानवे सौ घंटे काम हो रहा है एक्चुअल के अंदर, रेट है तीस, कितना आ गया? दो अठासी, दो अठासी। अब मुझे देखना है कि कितनी अर्निंग है इनकी अंडर हॉल से और अंडर डिजायर्ड अर्निंग निकालता हूं। डिजायर्ड अर्निंग, डिजायर्ड अर्निंग क्या थी? ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज हो जाए तो दो अट्ठासी में ऐड कर दो ट्वेंटी परसेंट, यानी दो अट्ठासी का वन ट्वेंटी परसेंट, तो कितना आ गया ये? तीन पैंतालीस छह सौ, तीन पैंतालीस छह सौ। आप जरा ध्यान देना, अर्निंग अंडर हॉल से और रो वन, तो हॉल से में कितने कमाएंगे? Three two five three zero five, और रो वन में कितना? Three four seven two five eight point three eight. तो अगर ट्वेंटी परसेंट एश्योरेंस वाला काम पूरा करना हो तो ये स्कीम कौन फुलफिल कर रही है? तीन पैंतालीस छह सौ के बराबर या उससे ज्यादा कौन दे रहा है? रो वन। तो हम क्या बोलेंगे? Row one scheme should be adopted to fulfil the assurance.
अगर एश्योरेंस की बात ना होती हम बोलते हॉल से इज बेटर। अगर मैं कंपनी के व्यू पॉइंट से देखूं तो मैं बोलूंगा हॉल से स्कीम इज बेटर। चलिए फिर एक काम करते हैं, आज की क्लास को साइन ऑफ करते हैं और मिलेंगे आपसे अपनी अगली क्लास के अंदर।